हाँ जी बच्चा लोग, वेलकम टू Doubtnut. कैसे हैं आप सब? जल्दी जल्दी बता दीजिए कैसे हैं आप सब और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है हमेशा की तरह। हाँ, ताकि हम क्या करें, अपनी क्लास को आगे बढ़ा सकें, उससे पहले पता चल जाए कि भाई आप लोग कैसे हो, आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है और आपको पढ़ाई में कितना मजा आ रहा है। जल्दी जल्दी फटाफट से कमेंट्स में बता दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कर दीजिए, ताकि क्या हो भाई वो लोग भी आके क्लास को ज्वाइन कर सकें फटाफट से। तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी biology टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। कौन से चैप्टर के बारे में बात कर रहे थे हम लोग? हम बात कर रहे थे भाई पुष्पी पादपों की आकारिकी के बारे में, यानी कि फ्लावर्स की MORPHOLOGY के बारे में हम बात कर रहे थे। अभी तक हमने क्या बात करी, हमने हमने जो है जो मूलांकर था, ठीक है, जो मूल तंत्र था, ठीक है, मूल तंत्र के बारे में हमने बात करी थी कि ठीक है वहां पे मूल होती है यानी कि रूट्स होती हैं, वहां पे अंदर कौन कौन से पार्ट्स होते हैं वो देखा था। फिर अब हम प्ररोह तंत्र के बारे में बात कर रहे थे, ठीक, यानी कि शूट सिस्टम के बारे में हम बात कर रहे थे। तो शूट सिस्टम में सबसे पहले हमने तने के बारे में पढ़ा था। क्यों? क्योंकि भाई जमीन के ऊपर सबसे पहले तना ही तो आता है, है ना, तना यानी स्टेम। फिर हम आए कि भाई अब तने के ऊपर क्या होती है कि भाई शाखाएं होती हैं, शाखाओं पे क्या होती है, पत्तियां होती हैं। बहुत ही खूबसूरत सा पार्ट होता है प्लांट का। तो उन खूबसूरत सी पत्तियों के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो उन पत्तियों के बारे में जब हमने बात करी थी तो वहां पर हमने उनकी संरचना को देखा था कि अच्छा ये इसका स्ट्रक्चर है, है ना। तो चलो उसी को क्या करते हैं, आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं आज पत्तियों के प्रकार के बारे में, ठीक है। पत्तियों के प्रकार के बारे में हम बात करेंगे, जानेंगे कि वो कितने प्रकार की होती हैं, कैसी दिखती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते। तो आज हम बात करेंगे भाई पत्ती के प्रकार के बारे में, पर्ण विन्यास और पत्ती के रूपांतरण के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले क्या करना है, जो बच्चे नए हमारे साथ जुड़े हैं उनका भी वेलकम है, पुराने वालों को तो वेलकम है ही। साथ साथ नए बच्चों को क्या करना है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और क्या करना है, और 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 क्या करना है, पड़ोस में ही बेल आइकन का बटन दिया हुआ है उसको वहां पे दबा दो ताकि आपको क्या मिले, वो नोटिफिकेशंस मिलते रहे हर एक वीडियो के, ठीक है, ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सको। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं और शुरुआत कर देते हैं। तो शुरू करते हैं भाई पत्ती के प्रकार के बारे में। जब हम पत्ती के प्रकार के बारे में बात करते हैं तो अलग-अलग तरह की पत्तियां हमें रोज रोज मतलब अगर हम कहीं भी निकल जाते हैं तो अलग-अलग तरीके की दिखाई देती हैं, पर हम कभी उतना ध्यान नहीं देते हैं। हमको लगता है सारी पत्तियां एक सी हैं, सारी तो हरे रंग की हैं, कोई गहरा हरा है, कोई हल्का हरा है, ठीक है, कोई हरा है और कोई पीली है, कुछ इस तरह की पत्तियां नजर आती हैं। बस हम वही देखते हैं कि वाओ कितना सुंदर कलर है इस पत्ती का। हाँ, पर क्या कभी आपने उसके आकार के बारे में सोचा है?
कि भाई इस पत्ती का शेप कैसा है, ये पत्ती किस तरीके की है, हम्म, जो उसके ऊपर कट बने हुए हैं या नहीं है, क्या वो सिंपल एक लाइन जैसी पत्ती है, नोटिस किया है कभी? तो चलो वर्बली, यानी कि वर्बली समझने से अच्छा है कि हम डायग्राम बनाकर इसको समझते हैं कि पत्तियों के जो प्रकार होते हैं किस तरीके से होते हैं, ताकि आपको यूं समझ में आ जाए। आपको क्या करना है, पूरी क्लास में यहीं पे बने रहना है, कहीं उठ के नहीं जाना है, वरना बोलोगे कि मैम हमको समझ में नहीं आया, हमारा एरोप्लेन उड़ गया। ठीक है, तो एरोप्लेन नहीं उड़ने देना है, यहाँ पे समझना है। हम्म, चलो छोटे से बहुत सिंपल से तरीके से समझाऊंगी और अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लेना, ऐसा नहीं है कि यहाँ से बाहर हो जाए। चलो आगे बढ़ते हैं और चलो देखते हैं और बात करते हैं कि जो पत्तियां होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, ये जो पत्ती है ये क्या है, ये दो प्रकार की है। लो जी, ये दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, अब चलो शेप बना के देख लेते हैं पत्तियों की भाई कि दो कौन से प्रकार हैं इनके। तो दो प्रकार देखते हैं कि एक तो इस तरीके से पत्ती आ गई भाई, ठीक है, एक ये पत्ती आ गई है। अब एक पत्ती यहाँ बनाते हैं, यहाँ ये पत्ती कैसी है, इस तरीके से आ गई। ठीक है, ये दो प्रकार की पत्तियां हो गई। तो अब ये बताओ, क्या ये दो प्रकार की पत्तियां जो है, दो तरीके की पत्तियां जो हैं, क्या आपको ये पत्तियां नजर आई हैं अपने आस पड़ोस में? कभी नोटिस किया है कि अच्छा इस पेड़ की पत्ती तो ऐसी है, लेकिन इस पेड़ की कैसी है? हाँ, जैसे गुलाब की पत्तियां कैसी होती है, वो कुछ इस तरीके से होती है, साइड में थोड़े चुभे चुभे से कांटे कांटे से होते हैं। ठीक है, तो वो क्या कहलाएंगे कि भाई, तो हम कहेंगे कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या मौजूद है, कटाव मौजूद है। ठीक है, क्या मौजूद है, कटाव मौजूद है यहाँ पर। तो यहाँ लिखेंगे यहाँ पर कटाव क्या होते हैं, मौजूद होते हैं। ठीक है, कटाव क्या है यहाँ पर, मौजूद है। ठीक है, लेकिन अगर हम बात इसकी करते हैं तो क्या यहाँ पर आपको कोई भी कटाव, कोई भी कट, कोई भी मोड़ा तोड़ा सी जगह नजर आ रही है? नहीं आ रही है। तो यहाँ पर क्या है भाई, कटाव यहाँ पर अनुपस्थित है, अनुपस्थित है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, कटाव अनुपस्थित है। तो हम क्या कह सकते हैं भाई, ये बिल्कुल सिंपल तरीके की है पत्ती। ठीक है, बिल्कुल ही सिंपल तरीके की पत्ती है ये, तो इसी वजह से इसका नाम क्या है, सरल, ठीक है, पत्ती। क्या कहलाई ये, सरल पत्ती कहलाई, यानी कि सिंपल लीफ। ठीक है, क्या, सिंपल लीफ, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्या है, ये थोड़ा सा मिक्स है, कट फट कट फट करके है, कटाव मौजूद है, टेढ़ी मेढ़ी टेढ़ी मेढ़ी, यानी कि क्या है, संयुक्त है ये, ठीक है। ये क्या कहलाई, संयुक्त कहलाई। तो ये क्या है, संयुक्त पत्ती, ठीक है, यानी कि कंपाउंड लीफ, ठीक है। तो ये क्या होगी भाई, हमारे दो प्रकार की पत्तियां हो गई, सरल पत्ती और संयुक्त पत्ती। अब ये बताओ, इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई तो फटाफट से क्या करना है, थम्स अप दिखा दो, ताकि फिर हम आगे बढ़े और बात करें कि हाँ, कि सरल पत्ती तो चलो यहीं पर सिमट के रह गई, क्योंकि सरल है तो इसके अलावा सरल क्या है, बेचारी क्या करेगी आगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, संयुक्त में, यानी कि संयुक्त क्या होता है कि भाई संयुक्त मतलब जहां पे कुछ चीजें मिली हुई हो, ठीक है, जुड़ के बना हो, उसे क्या बोलेंगे हम, संयुक्त बोलेंगे। तो भाई ये जो संयुक्त पत्ती है, कंपाउंड लीफ है, वो क्या है, इसके भी प्रकार होते हैं, ठीक है। सरल पत्ती के यहीं छोड़ देते हैं, लेकिन संयुक्त पत्ती के जो प्रकार होते हैं चलो वो देख लेते हैं कि क्या है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हम बात करते हैं जब संयुक्त की, यहाँ पर बात कर रहे हैं हम संयुक्त पत्ती, ठीक है, यानी कि क्या है, कंपाउंड लीफ, ठीक है। हम इसकी बात करते हैं तो ये क्या है, ये भी दो प्रकार की हो जाती है, ये भी क्या हो जाती है, दो प्रकार की हो जाती है, ठीक है। चलो इसको भी हम क्या करते हैं, डायग्राम के तौर पर समझने की कोशिश करते हैं कि इन पत्तियों के डायग्राम कैसे हैं, ये कैसी दिखती हैं। तो हम बात करते हैं कि भाई ये क्या है, ये एक पत्ती है, ठीक है। लो, हमने क्या बोला था, ये क्या है, मध्य शिरा, मिडरिब है ये, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये जो पत्तियां होती हैं इस तरीके से मौजूद होती हैं, इनके अंदर की जो है शिराएं इस तरीके से ये मौजूद होती हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, इसका मतलब एक कटाव बिंदु है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, एक कटाव बिंदु है, ठीक है। चलो पहले इसको समझते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर क्या है, एक कटाव बिंदु, ठीक है, मतलब कि ये जो एक कटाव बिंदु है ये कहां तक आ रहा है, महाशिरा तक आ रहा है, महाशिरा तक आता है, ठीक है, तो कैसे आता है ये महाशिरा तक? देखो कि अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये इस तरीके से आ रहा है, फिर ये क्या हो रहा है भाई, पूरा घूम घूम कर कैसे आता है ये, ये आता है इस तरीके से घूम घूम के, ठीक है, ऐसे करके ये पूरा आ गया, देखो ऐसे करके ये पूरा आ गया इस तरीके से, ठीक है। तो पूरा मतलब कि यहाँ से चल के यहाँ से वापस आया है, ठीक है। तो अगर इसका हम बनाएंगे तो ये कैसे बनेगी पत्ती, देखो किस तरीके से ये बनेगी, इस तरीके से कि भाई ये कटाव घूम के पूरा वापस आ रहा है इस तरीके से, ठीक है। बहुत सारी पत्तियों में इस तरीके की पत्ती देखी, बहुत सारे पेड़ों में इस तरीके की पत्ती देखी होगी, फूल वाले भी यहाँ तक की इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ क्या है कि यहाँ पर एक कटाव बिंदु है, यानी कि ये कटाव घूम के पूरा इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। तो ऐसी पत्तियां आपको कहाँ देखने के लिए मिलती हैं भाई, नीम के पेड़ में। तो इसका एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं, नीम, ठीक है, नीम का पेड़ इसका एग्जाम्पल हो गया है, ठीक है। वहीं अगर हम अब बात करते हैं दूसरे की, तो दूसरे पत्ती बनाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो पत्ती बनाते हैं वो किस तरीके से बनाएंगे भाई, कि ये एक डंडी इस तरीके से होती है, ठीक है, ये डंडी है और यहाँ पर इस तरीके से ये पत्तियां निकली हुई होती हैं, ऐसे करके, ऐसे करके इस वाले बिंदु से ये पत्तियां इस तरीके से निकली हुई होती हैं, ठीक है। यहाँ से ये मेन पॉइंट होता है इनका, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, यहाँ ये पर्णवृत्त पे यहाँ पे खूब सारी पत्तियां निकली हुई होती है पर्णवृत्त से जुड़ी हुई, ठीक। यहाँ पर क्या हुआ कि अक्ष क्या है, एक है, यहाँ पर अक्ष क्या है, एक है, ठीक है, और पत्तियां बहुत हैं, और पत्तियां क्या हैं, बहुत हैं, ठीक है। तो अगर हम इस डायग्राम को देखते हैं तो आप क्या समझोगे कि इसका नाम क्या होना चाहिए, क्या समझोगे? अब यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पर इसका नाम क्या होगा कि एक कटाव बिंदु है तो भाई इसका नाम होगा पिच्छाकार संयुक्त क्या, पत्तियां। क्या है ये, पिच्छाकार संयुक्त पत्तियां, ठीक है। वहीं अगर उसकी तरफ देखें तो इसका शेप कैसा लग रहा है, कमल का फूल मत बोल देना, ठीक है। जैसे हाथ होता है ना, पांच उंगलियां हैं हमारे हाथ में, इसको क्या बोलते हैं हम, हस्त बोलते हैं, ठीक है। तो ये कैसा है, हस्ताकार, ठीक है, हस्ताकार संयुक्त पत्तियां, ठीक है, हस्ताकार संयुक्त पत्तियां। अब अगर इसके एग्जाम्पल की हम बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल हमारे पास कौन सा आता है? इसका एग्जाम्पल आता है कॉटन वृक्ष। आजा, कॉटन वृक्ष, ठीक है, यहाँ पर आ गया हमारा कॉटन वृक्ष, इसका एग्जाम्पल। इसका क्या हुआ? नीम, और इसका क्या हुआ? कॉटन वृक्ष, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है ना, सबको क्लियर है, ठीक है। बिल्कुल भी डाउट मत रखना, बहुत अच्छे से बहुत इजी है समझाने की कोशिश करी है। नहीं आता है समझ में तो बोला है कि भाई कमेंट सेक्शन में अपने डाउट छोड़ा करो, ताकि अगली बार जब हम मिले अगली क्लास में तो वो डाउट क्लियर हो। लेकिन आप लोग कमेंट छोड़ते नहीं हो तो मुझे लगता है कि हाँ भाई आपको सब आता है, ठीक है। और अच्छी बात है अगर आपको सब कुछ समझ में आता है तो मेरे लिए इससे बड़ी प्रिविलेज यानी कि खुशी वाली चीज क्या होगी कि हाँ आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलो ठीक है, चलो अब यहाँ पे देखते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पर ये लाइंस हमसे क्या बोलना चाह रही हैं, यहाँ देखो कि भाई जब पत्ती की इस तरीका, ठीक है, अच्छिन्न होती है अथवा कटी हुई लेकिन कटाव मध्य शिरा तक नहीं पहुंच पाता है तो वो सरल पत्ती कहलाती है, यानी कि सिंपल लीफ। हम्म? जब इस तरीका कटाव मध्य शिरा तक पहुंचे और बहुत सारे पत्रकों में टूट जाए तो ऐसी पत्ती को संयुक्त पत्ती कहते हैं, यानी कि कंपाउंड लीफ कहते हैं, ठीक है। फिर सरल यानी कि सिंपल तथा संयुक्त यानी कि कंपाउंड पत्तियों दोनों में पर्णवृत्त के कक्ष में कली होती है, ठीक है। पर्णवृत्त के कक्ष में क्या होती है? कली होती है। हम्म? लेकिन संयुक्त पत्ती के पत्रकों के कक्ष में कली नहीं होती है, ठीक है। सरल में क्या होती है? कली मौजूद होती है, लेकिन जो ये है संयुक्त है यानी कंपाउंड है, इसमें कली मौजूद नहीं होती है। तो यहाँ पर मुझे देख के बताओ कि ये ए और ये बी, इन दोनों में ये दोनों पत्तियां कौन सी हैं, कौन सी सरल है और कौन सी संयुक्त है, ये फटाफट से आप मुझे कमेंट में बताओगे, ठीक है। इसका जवाब मैं बिल्कुल भी नहीं दूंगी, फटाफट से बताओ। आगे बढ़ते हैं। हम्म हम्म चलो, संयुक्त पत्तियां दो प्रकार की होती हैं, अब हमने बात कर ली थी, ठीक है। दो प्रकार के पत्तियों के बारे में बात करी थी हमने, याद आ गया कौन सी पत्तियां? ये देखो दो प्रकार की बताई ये पत्तियां, अरे मैंने लो अब देखो, ठीक है, पिच्चाकार संयुक्त पत्ती, ठीक है, और हस्ताकार संयुक्त पत्ती, ठीक है, पिन्नेटली और पाल्मेटली कंपाउंड लीफ, ये दो हो गई।
चलो, तो ये जो पिच्छाकार संयुक्त पत्ती होती है, इसका दूसरा नाम क्या है, मतलब इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, पिनेटली कंपाउंड लीफ, ठीक है। इसमें बहुत से पत्रक एक ही अक्ष जो कि मध्य शिरा के रूप में होती है, ठीक है, वहां होते हैं। जैसे कि नीम इसका एग्जाम्पल है। मैंने क्या कहा था कि इस तरीके से घूम के ये वापस आ रही है, है ना। नीम की पत्तियां कुछ इस तरीके से होती हैं, देखो ऐसी, ठीक है ना। अब हस्ताकार संयुक्त पत्तियां यानी कि पाल्मेटली कंपाउंड लीफ में एक ही बिंदु अर्थात पर्णवृंत की चोटी से जुड़े रहते हैं, ठीक है ना। जैसे कि सिल्क कॉटन वृक्ष इसका एग्जाम्पल है। यहां तक क्लियर सबको? हाँ, फटाफट से हम सब दिखा दो भाई, क्लियर हो गया है, ताकि मुझे पता चल जाए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, ये देखो, ये देखो, ये, ये जो दोनों चीजें मैंने अभी आपको बताई हैं, हस्ताकार और पिच्छाकार, ये दो हैं पत्तियां यहाँ पर। अब यहाँ पर इसको देखो और मुझे फटाफट से बताओ कि हस्ताकार कौन सी है और पिच्छाकार कौन सी है, ठीक है। बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि हस्ताकार में मैंने आपको क्या बताया कि हाथ जैसी इस तरीके से होती है। तो यहाँ पे कौन सी इमेज है जो दिख रही है हाथ जैसी? हम्म, कौन सी इमेज दिख रही है? ऑब्वियसली ये वाली दिख रही है। तो ये क्या है? हस्ताकार, और वो क्या है? पिच्छाकार, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं पर्ण विन्यास के बारे में। अगला टॉपिक है हमारा पर्ण विन्यास, ठीक है। तो पर्ण, अरे पर्ण विन्यास, पर्ण विन्यास को क्या बोलते हैं हम? क्या है? हम्म, फाइलोटैक्सी, ठीक है, फाइलोटैक्सी। यहाँ पे कैसे लग गया? चलो फाइलोटैक्सी के बारे में बात करते हैं। अब अगर सवाल आता है कि भाई पर्ण विन्यास क्या होता है, अगर हम इसकी बात करें कि ये फाइलोटैक्सी क्या होता है, तो मुझे क्या जवाब दोगे आप? ठीक है कि हाँ ये पर्ण विन्यास वो होता है। बताओ फटाफट से, जल्दी जल्दी, क्या होता है? हम्म, तो भाई पर्ण विन्यास को हम क्या बोलते हैं? पर्ण यानी कि जो पत्तियां होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो पत्तियां होती हैं, जो पत्तियां हैं, ठीक है, उनका शाखा, ठीक है, उनका क्या होता है, शाखा पर लगने का, जो शाखा पर लगने का क्रम, ठीक है। शाखा पर लगने का जो क्रम होता है वो क्या कहलाएगा? पर्ण विन्यास कहलाएगा, ठीक है। जैसे हमने क्या शिरा विन्यास पढ़ा था कि शिरा का जो क्रम होता है उसको हमने क्या बोला? शिरा विन्यास बोला। ऐसे ही जो पर्ण यानी कि पत्तियों के लगने का जो विन्यास है उसको हमने क्या बोला? पर्ण विन्यास बोला, ठीक है। चलो यहाँ पर भी हम पत्तियां बनाकर समझते हैं। चलो पत्ती बनाते हैं, ठीक है। एक तो पत्ती इस तरीके की आ गई हमारे पास, ठीक है। एक तो ये क्रम आ गया हमारे पास। दूसरा क्रम क्या आया हमारे पास? ये आ गया हमारे पास दूसरा क्रम, ठीक है। ये आ गया हमारे पास दूसरा क्रम। अब इसके बाद एक और क्रम आता है, इसके बाद आता है इस तरीके से, ये आ गया, ठीक है। ये तीन तरीके के हमारे पास पत्तियों के क्रम आ गए हैं, ठीक है। तो ये मत कहना कि मैडम हमें तो ये सारी की सारी एक सी लग रही हैं, इनमें कुछ ना कुछ डिफरेंस है। तीसरी वाली तो मैं मान सकती हूँ, आप बोलोगे कि हाँ इसमें तो बहुत सारा डिफरेंस है, तो बिल्कुल अलग है, हाँ, पर मैडम ये दोनों तो एक सी लग रही है, ऐसा बोलोगे तो कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है, समझ में नहीं आएगा, फिर क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है, फिर, फिर आपके पेपर में अगर ये सवाल आ गया तो वहां पे मार्क्स कट जाएंगे, है ना। तो चलो इसको समझते हैं। हम्म, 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 हम्म। चलो यहाँ पर अगर देखो हम बात करते हैं पहले वाले में, तो ये पत्तियां क्या है, एक ये लग रही है, दूसरी ये है, तीसरी ये है, चौथी ये है, पांचवी ये है और छठी ये है। यानी कि इनका जो क्रम है वो पता है कैसा है, ऐसा ऐसा, फिर एक यहाँ पर, फिर एक यहाँ पर, फिर एक यहाँ पर, ठीक है, अल्टरनेटली है, ठीक है। कैसे अल्टरनेटली, एक के बाद इधर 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 इधर, जैसे मैथ में आप अल्टरनेट पढ़ते हो ना, एंगल बनते हैं, ऐसे यहाँ पे हो रहा है अल्टरनेट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या सीन है भाई, ये वाला जो क्या कहलाएगा, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा आपका, हम्म, एकांकरण, एकांकरण पर्ण विन्यास, ठीक है, एकांकरण पर्ण विन्यास कहलाएगा। अब इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करते हैं तो इस तरह की, की पत्तियां आप कहाँ देख सकते हो? इस तरीके की भाई गुड़हल में देख सकते हो। <coughs> गुड़हल, ठीक है, गुड़हल में देखने को मिल जाएगी। और कहाँ मिलेगी? गुड़हल के बाद ही आपको सूरजमुखी में, सूरजमुखी, सूरजमुखी में देखने को मिल जाएगी। फिर कहाँ? सरसों के पौधे में भी होगी भाई, ठीक है। तो ये क्या है, इसके तीन एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको सरसों में भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अगर हम इसकी बात करते हैं दूसरे नंबर वाले में, तो ये जो दूसरे नंबर वाले में क्या है, एक दो तीन चार पाँच छह सात सात आठ, ये क्या है, ये दोनों एक दूसरे के समान हैं, ठीक है, एक दूसरे के सामने सामने हैं, ठीक है, यानी कि सम्मुख हैं। तो सम्मुख है तो इसी पे इसका नाम क्या दिया गया है भाई, सम्मुख, सम्मुख पर्ण विन्यास, ठीक है, पर्ण विन्यास इसको कहा गया है। अब अगर हम इसको बोलें कि आपको देखने को कहाँ मिलेगा, तो भाई ये आपको कहाँ मिलेगा, अमरूद में देख सकते हो, ठीक है, अमरूद में। फिर कहाँ, आक में। ये दो क्या है, इसके एग्जाम्पल है, यहाँ पर आप इन्हें देख सकते हो, ठीक। चलो मान लेते हैं। अब तीसरे वाले की अगर बात करते हैं तो तीसरे वाले में एक दो तीन चार और पांच, इस तरीके क्या है, एक चक्र बन रहा है, एक सर्कल बन रहा है, तो इसी वजह से इसको नाम क्या दिया भाई, चक्राकार, चक्राकार, ठीक है, चक्राकार पर्ण विन्यास, चक्राकार पर्ण विन्यास, ठीक है। जिसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल आपको डेविल ट्री में देखने मिलेगा, ठीक है। क्या है, डेविल ट्री, ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या है, डेविल ट्री, यहां पर ये आपको देखने को मिलेगा। अब मुझे बताओ कि ये तीनों चीजें आपको समझ में आ गई हैं कि भाई पर्ण विन्यास जो है वो इस तीन तरीके का होता है। हाँ, मेरे ख्याल से तो आ जाने चाहिए कि इतने सिंपल तरीके से आपको यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो यहाँ पर समझो अब लाइंस को, ठीक है, कि तने अथवा शाखा पर पत्तियों के विन्यास रहने के क्रम को पर्ण विन्यास कहते हैं, ठीक है, फाइलोटेक्सी, ठीक है, फाइलोटेक्सी। यह प्राय तीन प्रकार का होता है। यहाँ देखो तीनों प्रकार की पत्तियां हमने समझ ली हैं कि ये तीन प्रकार का होता है। अब पहला एकांतर यानी कि ऑल्टरनेट, ये देखो ये ऑल्टरनेट मैंने बोला ना एक दूसरे के क्या है, ऑल्टरनेट है, है ना। हम मैथ में क्या पढ़ते हैं, ऑल्टरनेट एंगल की ये वाला है भाई, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल पढ़ते हैं ना कि इसका ऑल्टरनेट कौन सा है, है ना, उस तरीके से। दूसरा है सम्मुख यानी कि अपोजिट। यहाँ मैं बोलूं कि भाई इसका अपोजिट एंगल कौन सा है, तो आप बता सकते हो कि हाँ मैम इसका अपोजिट एंगल ये वाला है, है ना, ऐसा ही होगा, ठीक है। तो पत्तियां भी हैं भाई कि बिल्कुल अपोजिट में है एक दूसरे के। तीसरा है आपका चक्रधार, ठीक है, या फिर वर्ल्ड जिसको बोलते हैं। अरे लास्ट में देखो चक्र बन रहा है एक, ठीक। चलो एकांतर प्रकार के पर्ण विन्यास में एक अकेली पत्ती प्रत्येक गांठ पर एक एकांतर रूप में लगी रहती है, ठीक है, लगी रहती है। ओके, उदाहरण गुड़हल, सरसों और सूरजमुखी, ठीक है। यहाँ देखो एक ही गांठ पे एक ही पत्ती लगी हुई है ना, एक एक लगी हुई है, ठीक है। चलो अब सम्मुख प्रकार के पर्ण विन्यास में हर एक गांठ पर एक जोड़ी पत्ती निकलती है, मतलब कि एक गांठ पर एक जोड़ी पत्ती, इस तरीके से, ठीक है। ये जोड़ी में है, दो निकलेंगे इस तरीके से, ठीक, ओके, क्लियर यहाँ तक। और एक दूसरे के सम्मुख होती है, मतलब सामने होती है, तो वो क्या कहलाएगी भाई, सम्मुख प्रकार है इसका। इसका उदाहरण है आक यानी कैलोट्रोपिस और अमरूद, ठीक है। यदि एक गांठ पर दो से अधिक पत्तियां निकलती हैं, जैसे कि ये एक गांठ है, ठीक है, तो एक से दो से अधिक पत्तियां इस तरीके से निकली हैं, ठीक है, तो वो क्या है, उसके चारों ओर एक चक्र सा बनाती हैं, चक्र सा बना लिया है ये देखो इस तरीके से, है ना। इसे चक्रधार पर्णविन्यास कहते हैं, जैसे कि एल्स्टोनिया यानी कि डेविल ट्री में दिखता है। यहाँ पर ये क्या होता है, इस तरीके से ये एक से ही इस तरीके से पत्तियां निकली हुई होती हैं एक ही गांठ पे से। हम्म, ठीक है, चलो अब बात करते हैं पत्ती के रूपांतरण की, ठीक है, यानी कि लीफ के मॉडिफिकेशन के बारे में हम बात करते हैं। जिस तरीके से हमने कहा था कि भाई क्या होता है, जो स्टेम होता है, तना होता है, वो भी क्या करता है, रूपांतरण करता है, ठीक है, कि वो मॉडिफिकेशन कर लेता है जगह के अनुसार अपने आप को बदलने के लिए, ठीक है, कि अच्छा यहाँ पर ये चीज है, ये चीज ज्यादा अच्छी मिल रही है, तो चलो क्यों ना मैं इसकी तरह इसको अपना लूं और अच्छा बन जाऊं। फिर वो सोचता है, अगर कोई और पौधा है वो सोचेगा कि अच्छा यार यहाँ पर ये कमी है, अगर इसके बदले में ऐसे ना करके ऐसे अपने आप को ढाल लूं तो हो सकता है भाई मेरी जिंदगी लंबी हो जाए या कुछ अच्छा हो जाए, ठीक है। जैसे क्या होता है, हम इंसान होते हैं, हम समय के अनुसार क्या होता है अपने आप को बदल लेते हैं, इसलिए जिंदगी को अच्छा करने के लिए, ठीक है। वो क्या है, हमारा मॉडिफिकेशन है, हम मॉड हो गए हैं। तो यहाँ क्या होता है, जो तना होता है वो भी रूपांतरित होता है, ठीक है, अपने आप को मॉडिफाई करता है। फिर अब पत्तियों की बात कर रहे हैं तो ये पत्तियां भी क्या कर रही हैं, अपने आप को मॉडिफाई कर रही हैं, ठीक है, अपने आप को क्या कर रही हैं, रूपांतरित कर रही हैं। हम्म, तो चलो देख लेते हैं। पत्ती को भोजन बनाने के अतिरिक्त अन्य कार्यों के लिए भी रूपांतरित होना पड़ता है। अब हम सोचते हैं कि भाई पत्तियों का काम क्या है, हम लोग सोचते हैं कि पत्तियों का काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ खाना बनाना पेड़ के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। घर में क्या सोचते हैं, मम्मी का काम क्या है भाई, बच्चों के लिए खाना बनाना, बच्चों के पापा के लिए खाना बनाना, ठीक है, कि यही सब काम तो है मम्मियों को। लेकिन इसके अलावा भी अगर आप देखो तो हमारी मम्मियाँ क्या होती हैं, एक सपोर्टर होती हैं, सपोर्ट पिलर है हमारे घर का, कि अगर मम्मी बीमार पड़ जाए तो भाई सारा का सारा काम रुक जाता है। आप बीमार पड़ो कोई बात नहीं, आपको कपड़े भी धुले हुए मिलेंगे, खाना भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, लेकिन अगर आपकी मम्मी बीमार पड़ जाए तो क्या होगा, ये सब का सब वहीं पे फुल स्टॉप हो जाएगा। तो वही हाल क्या है यहाँ पर पत्तियों का है। सब सोचते हैं कि पत्तियां क्या काम करती हैं, सिर्फ खाना बनाने का काम करती हैं, लेकिन पत्तियां बहुत ज्यादा यूजफुल होती हैं भाई, बहुत ज्यादा यूजफुल होती हैं। चलो देख लेते हैं आगे इनका रोल, ठीक है। ऊपर चढ़ने के लिए प्रतान में, ठीक है, जब पेड़ को क्या होता है, सहारे की जरूरत होती है, तो यही वो पत्तियां होती हैं जो अपने आप को मॉडिफाई कर लेती हैं, ठीक है, यही वो पत्तियां होती हैं जो अपने आप को प्रतान में बदल लेती हैं, ठीक है, जैसे कि मटर एग्जाम्पल है इसका, ठीक है, जैसे कि मटर, ये देखो प्रतान, इस तरीके से क्या है, ये प्रतान है, इसने अपने आप को क्या किया, बदल लिया, ठीक है, और रक्षा के लिए शूल में बदल जाती हैं, जैसे कि कैक्टस में, ठीक है, कैक्टस में भी क्या होता है, कांटे तो होते हैं, हम्म, ठीक है, कि भाई वैसे ही इनके पास पानी की कमी होती है, वैसे ही इनके पास सारे क्या है, कमियां ही कमियां है, कमियां ही कमियां है। अब ऐसे में कोई घास, ऐसे में कोई घास खाने वाला जानवर आ गया तो भाई ये तो बेचारे बचेंगे भी नहीं, जितने बचे कुछ हैं वो भी खत्म हो जाएंगे। तो ये क्या करते हैं, अपनी पत्तियों को क्या करते हैं, कांटे के रूप में बदल देते हैं कि अब हिम्मत है तो छू के दिखाओ, ठीक है। तो हम लोग, तो जब हम लोग हम इंसानों के इन्हें छूने से डरते हैं तो वही जानवरों का भी क्या हाल होगा, जो दूसरा सोचेगा चलो इन्हें मैं खाने चलता हूँ, है ना, हम्म, ठीक है। प्याज तथा लहसुन की गूदेदार पत्तियों में भोजन संचित रहता है, ठीक है। चलो यहाँ समझ में आ गया सबको, ठीक है, कि भाई जो पत्तियां होती हैं वो सिर्फ खाना बनाने के अलावा भी बहुत सारे काम करते हैं, ठीक है, जैसे कि जब कहीं सपोर्ट चाहिए होता है तो वो प्रतान में बदल जाते हैं, जब उन्हें अपनी रक्षा करनी होती है तो वो कांटों में बदल जाते हैं, है ना। ये नेचर ना बहुत अमेजिंग है, बहुत। कभी गौर से देखो ना तो एक एक चीज इस नेचर की बहुत खूबसूरत है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, कुछ पौधे जैसे ऑस्ट्रेलियन अकेसिया में पत्तियां छोटी तथा अल्प आयु होती हैं। यहाँ पर क्या होती है, पत्तियां छोटी होती हैं और इनकी जो एज होती है वो कम होती है। इन पौधों में पर्णवृंत फैलकर हरा हो जाता है और भोजन बनाने का कार्य करता है, ठीक है। कुछ कीटहारी पादपों में पत्ती घड़े के आकार की हो जाती, घड़े के आकार में रूपांतरित हो जाती है। देखो यहाँ पे घड़े के आकार में रूपांतरित हो जाती है। इसका नाम क्या है भाई? घटपर्णी, ठीक है। इसका नाम क्या है कि देखो घड़े के रूप में बन गई ना इसकी पत्तियां, हाँ, इसका नाम क्या है? घटपर्णी। और इसको हम पिचर प्लांट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? पिचर प्लांट भी कहते हैं इसको, ठीक है। ये क्या है? कीट भक्षी पौधा है, यानी कि कार्निवोर्स प्लांट है। यहाँ क्या होता है? प्रे ट्रैपिंग मैकेनिज्म चलता है, मतलब किस तरीके से ये जो प्रे है, मतलब जो भी कोई इनके पास कीट आ रहा है उसको कैसे पकड़े और घड़क से अंदर गड़प ले, है ना। तो यहाँ पर प्रे ट्रैपिंग मैकेनिज्म चलता है, ठीक है। तो इसका नाम क्या है? Pitcher plant. दूसरा क्या आता है हमारे पास? वीनस फ्लाई ट्रैप आता है। दूसरा क्या है? वीनस फ्लाई ट्रैप आता है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर क्या है, देखो आप किस तरीके से इसने क्या किया, मक्खी बैठी थी, घप्प से एकदम इसको पकड़ लिया और मुंह बंद कर लिया अपना, ठीक है ना, है। तो यहाँ तक क्लियर बिल्कुल सबको? हाँ, जल्दी जल्दी बता दो, क्लियर हो गया यहाँ तक? हाँ, तो ये जो क्या है वीनस फ्लाई ट्रैप और ये घटपर्णी, ये क्या है? ये कीट भक्षी पौधे हैं। हम्म, और ये जो घटपर्णी है, ठीक है, और इस तरीके के प्लांट है, कहाँ ज्यादातर पाए जाते हैं? श्रीलंका या फिर असम में पाए जाते हैं। हम बात करने जा रहे हैं खूबसूरत से प्यारे प्यारे फूलों के बारे में, ठीक है। तो फूल हम सभी को बहुत पसंद है, फूलों का हमारी जिंदगी में बहुत महत्व भी है, बहुत इंपॉर्टेंस है। फूल का अलग अलग जगह पे अलग अलग इंपॉर्टेंस है। जैसे मंदिरों में हम भगवान को चढ़ाते हैं, ठीक है, और शादी वगैरह में हम घर सजाते हैं, है ना। और अगर किसी को इजहार करना हो, ठीक है, अपनी फीलिंग्स दिखानी हो, तो हम वहां फूलों का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो फूल हैं, जो पुष्प हैं, इनका हमारी जिंदगी में अलग अलग महत्व है, ठीक है। और और क्या है भाई, और क्या है, और भी बहुत सारे महत्व हैं फूलों के, ठीक है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो चलो बात करते हैं इन खूबसूरत फूलों के ऊपर, ठीक है। अब जनरली क्या होता है भाई, किसी भी पुष्प को पढ़ने के लिए, उसको उसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले हमको जरूरी है कि भाई वो पुष्प कैसा है, ठीक है, डिफिकल्ट तो नहीं है, मतलब सरल है या फिर थोड़ा सा क्या है, उसमें कॉम्पैक्ट मतलब जटिल बोल लो, सरल है या जटिल है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं भाई, एक फूल को पढ़ने के लिए सबसे जो इजीली अवेलेबल फूल होता है, सबसे आसान तरीके से जिसको हम पढ़ सकते हैं, जिसके पार्ट्स को हम अलग अलग कर सकते हैं, वो फूल होता है गुड़हल का फूल, यानी कि हिबिस्कस, ठीक है। तो या फिर चाइना रोज भी बोल सकते हैं। तो हम ज्यादातर हिबिस्कस के फूल को यानी कि गुड़हल के फूल को यूज करते हैं, क्योंकि इसके जो देखो पत्ते हैं, ठीक है, सारी चीजें आप एक एक करके इसको अलग कर सकते हो बहुत ही आसानी से, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि ठीक है इस चैप्टर की, इस इसकी पुष्प की इंपॉर्टेंस की, तो भाई इसकी इंपॉर्टेंस बहुत है। क्यों? क्योंकि ये जो आप पुष्प यहाँ पे आज पढ़ोगे, जितना भी कुछ इसके बारे में पढ़ोगे, ये आपको आगे चल के ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ना है, जहां पर ये पूरे के पूरे चैप्टर है। अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत समझ लोगे, ठीक है, तो वहां पर इसको समझने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है। चलो इसी बात पे क्या करते हैं, शुरू कर देते हैं चैप्टर। हम्म तो चलो चैप्टर शुरू करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं पुष्पक्रम को कि भाई पुष्पक्रम होता क्या है। तो हम ये कह सकते हैं कि प्राय अकेले, ओहो हम तो पेन जो है सेलेक्ट करना भूल गए, तो प्राय अकेले या समूह में लगते हैं, ठीक है। क्या? पुष्प जो फूल होते हैं या तो अकेले होते हैं, ठीक है, या फिर समूह में होते हैं, ग्रुप में होते हैं। तो पुष्प, पुष्पों के पुष्प अक्ष पर, ठीक है, जो पुष्प का एक्सिस होता है, फूल का जो एक्सिस होता है, उस पर लगने के क्रम को हम पुष्प क्रम कहते हैं कि उसके ऊपर किस तरीके से फूल लगा है वो क्या है, पुष्प, पुष्प क्रम यानी कि इनफ्लोरेसेंस कहलाता है, ठीक है। यहां तक समझ में आया? हाँ, चलो फिर पुष्प क्रम के प्रकार। तो भाई जो पुष्प क्रम के प्रकार होते हैं ये दो प्रकार का होता है पुष्प क्रम। तो चलो देख लेते हैं कि भाई दो प्रकार कौन से हैं। हम्म तो सबसे पहला आता है उसीमाक्षी, ठीक है, यानी कि रेसमोस, ठीक है। सबसे पहले क्या आया? उसीमाक्षी यानी कि रेसमोस, रेसमोस, ठीक है, पहला ये आएगा हमारा। फिर अगर हम दूसरे की बात करते हैं तो दूसरा क्या है हमारा? समीमाक्षी, ठीक है, यानी कि साइमोस, ठीक, यानी कि साइमोस। ये दो प्रकार का होता है पुष्पक्रम, ठीक। चलो अब थोड़ा सा जान लेते हैं कि रेसमोस क्या होता है। तो ये क्या होता है, जो मुख्य अक्ष होता है, यहाँ पर जो मुख्य अक्ष है, ठीक है, वो क्या है, अनिश्चित है, ठीक, क्या है, अनिश्चित रूप से वृद्धि करता है, ठीक है, ये क्या करता है? अनिश्चित रूप से वृद्धि करता है। हम्म करता है। ठीक, अब अगर यहाँ पे हम समी समीमाक्षी की यानी कि साइमोस की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है भाई? जो पुष्पक्रम है, ठीक है, यहाँ पे पुष्पक्रम कैसे कर रहा है? मुख्य अक्ष अनिश्चित रूप से वृद्धि करता है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर जो पुष्पक्रम है, यहाँ पर पुष्पक्रम में प्रमुख अक्ष से शीर्ष यानी कि टॉप, शीर्ष पुष्पक्रम में पुष्पक्रम में प्रमुख अक्ष से शीर्ष पर फूल लगता है। ठीक है, तो पहला तो ये हो गया हमारे पास। फिर हम दूसरे अगर देखते हैं तो भाई दूसरे में देखें तो हम क्या बोलेंगे कि तथा पुष्प में, तथा पुष्प में समाप्त नहीं होता है, नहीं होता है। ठीक है, ये पुष्प में समाप्त नहीं होता है। ठीक है, अगर यहाँ पे देखें इसके बारे में, फिर यहाँ बात करें तो इसमें क्या होता है? इसमें सीमित वृद्धि होती है, सीमित वृद्धि होती है। ठीक है, हमने अगर वृद्धि की बात करी थी तो वृद्धि यहाँ कैसी हो रही थी? हाँ, अनिश्चित हो रही थी यहाँ पर वृद्धि, लेकिन यहाँ पर कैसी हो रही है वृद्धि? सीमित वृद्धि हो रही है। ठीक है, चलो जी नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो भाई जो पुराने पुष्प हैं, ठीक है, जो पुराने पुष्प अक्ष पर नीचे की ओर, नीचे की तरफ या ओर कुछ भी बोल सकते हो, तथा कलिकाएं, तथा कलिकाएं अक्ष के शीर्ष पर, अक्ष के शीर्ष पर पाई जाती हैं, पाई जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है भाई, जो पुराने फूल हैं, ठीक है, पुराने पुष्प जो है वो अक्ष पर नीचे की तरफ होते हैं, ठीक है, नीचे की तरफ होते हैं, और जो कलिकाएं हैं वो अक्ष के शीर्ष यानी कि ऊपर की तरफ होते हैं। ठीक है, यहाँ समझते हैं भाई, तो यहाँ पर जो फूल है, ठीक है, जो फूल है वो तलाभिसारी क्रम में, तलाभिसारी क्रम में लगे रहते हैं, ठीक है, तो चलो एक काम करते हैं, डायग्राम से समझते हैं इसको। ठीक है, ये तो ये हो गया, मैं इस, इन दोनों का एक डायग्राम बना के समझाती हूँ कि भाई ये जो रेसमोस है और जो साइमोस है, इन दोनों के कि आपको समझ में आना चाहिए कि एक्चुअली में अगर यहाँ फूलों की बात हो रही है कि पुष्प अक्ष पर नीचे की तरफ है, ठीक है, यहाँ तलाभिसारी क्रम में लगे हैं, तो यहाँ पे मतलब क्या है। ठीक है, तो चलो एक डायग्राम बना लेते हैं। हम्म, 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 हम्म। तो भाई अगर मैं रेस, इसकी रेसमोस की बात करूं तो ये क्या है, ये तना है, ठीक है, इस तने पे ये क्या है, पत्तियां हैं, ठीक है, ओके, इन पत्तियों से इस तरीके से क्या निकला हुआ है, शाखा निकली हुई है, ठीक है, फिर इस तरीके से यहाँ से निकली हुई है, ठीक है, आ, फिर यहाँ से निकली हुई है, ठीक है, इस तरीके से निकली हुई है। अब इसमें क्या होता है, अगर हम पुष्प बनाएंगे तो पुष्प यहाँ पे मिलेंगे इन पे। देखो दोनों को पहले देख लो, है ना, कि दोनों जो पेड़ बन रहे हैं इन दोनों में क्या अंतर है, ठीक है, क्या डिफरेंस है वो देखो आप, उसके बाद जवाब देना किसी भी चीज का। तो अगर मैं इसकी बात करती हूँ, यहाँ पर बनाती हूँ, तो यहाँ पर कैसा है भाई, यहाँ पर इस तरीके से ही पत्तियां हैं, ठीक है, और यहाँ पर कैसे होते हैं फूल, इस तरीके से निकले हुए होते हैं अगर हम पुष्प बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे बताओ कि इन दोनों चीजों में आपको क्या अंतर नजर आ रहा है, बताओ इन दोनों में क्या अंतर है। इन दोनों के दोनों, यहाँ पे भी फूल हैं, यहाँ पे भी फूल हैं, लेकिन जो फूलों को लगने, फूलों के लगने का क्रम है, ठीक है, तरीका है, वो क्या है, वो अलग है। कैसा है वो बताओ मुझे फटाफट से, जल्दी जल्दी बताओ कैसा है। हम्म, तो भाई यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर क्या है, अगर मैं इस वाले की बात करती हूँ तो इस वाले में क्या है, जो पुराने पुष्प हैं, देखो ये क्या है, पुराने पुष्प हैं, वो नीचे की तरफ हैं, ठीक है, पुराने पुष्प क्या है, नीचे की तरफ है, ओके। और जो नए पुष्प हैं वो कहाँ है, ये क्या है, नए पुष्प, ये ऊपर की तरफ है, ठीक है। हमने यही बात करी थी, है ना, कि भाई क्या होता है, पुराने पुष्प नीचे की तरफ होते हैं, ठीक है, और जो नए होते हैं, जो कलिकाएं होती हैं वो शीर्ष पर होती हैं। ये देखो, तो पुराने पुष्प नीचे की तरफ है इसमें और नए ऊपर की तरफ है। तो ये हमारा कौन सा है, असीमाक्षी यानी कि रेसमोस, ठीक है।
<clears throat> अब समीमाक्षी यानी कि साइमोस की अगर हम बात करते हैं तो ये है, तो यहाँ पर क्या है, ये वाले क्या है, ये वाले नीचे की तरफ है, ये ऊपर की तरफ है, ये पुराने हैं दोनों, ठीक है। तो ये वाले कौन से हैं, ये पुराने पुष्प हैं, ठीक है। ये क्या है, पुराने पुष्प हैं, और ये क्या है, ये नया पुष्प है, ठीक है। ये चीज समझ में आई कि भाई साइमोस में और रेसमोस में क्या अंतर है। ये क्या हो गया अपना रेसमोस, ठीक है, ये क्या हो गया साइमोस, ठीक है। तो इन दोनों चीजें में अंतर आपको समझ में आया कि भाई यहाँ पर क्या है, इस तरीके से फूलों का क्रम होगा और यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। बाकी पुराने दोनों में क्या नीचे होंगे और जो नए होंगे वो ऊपर की तरफ होंगे, इस चीज को याद रखना। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं बेसिकली पुष्प की यानी कि फूल की। अब मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ भाई फूल हमारी जिंदगी में कितना महत्व रखते हैं, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इंपॉर्टेंस है हमारी जिंदगी में फूलों की, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं, इन प्यारे से सुंदर से फूलों को जानने की कोशिश करते हैं कि दिखने में तो इतने खूबसूरत हैं इन पर इनके जो पार्ट हैं, प्यारे प्यारे से पार्ट हैं, वो क्या है। तो बेसिकली जो एक पुष्प होता है वो चार भागों में क्या होता है, डिवाइड होता है, ठीक है। अगर हम पुष्प की बात करते हैं तो ये चार भागों में डिवाइड होता है, ठीक है। इसे आप देख सकते हो बहुत आसानी से कि ठीक है कौन से चार भाग हो गए। एक तो ये पत्ती हो गई भाई, है ना, फिर ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है, फिर ये वाला पार्ट हो गया, ये येलो वाला जो होता है, ठीक है, तीसरा पार्ट ये हो गया। फिर ये क्या है हमारा, यहाँ पे नीचे एक और ग्रीन पोर्शन इस तरीके से होता है, ठीक है, ये क्या होता है हमारा चौथा पार्ट होता है, ठीक है, जो इसके नीचे का इस फ्लावर को क्या करता है, नीचे से बांध के रखने की कोशिश करता है ना, बाह्य संरचना जो होती है, ठीक है, बाह्य दल, तो वो क्या ये हो गया, चौथा पार्ट हो गया। तो चार पार्ट में क्या है, एक ये फूल विभाजित हो रखा है। चलो जान लेते हैं कि भाई चार पार्ट मेनली है कौन से। तो वन टू थ्री और फोर, फोर पार्ट है, ठीक है। तो अगर हम एक फूल को बाहर की तरफ से देखते हैं तो सबसे पहले क्या आएगा, हम्म अगर फूल को बाहर की तरफ से देखेंगे तो सबसे पहले क्या आएगा। अब आप बोलोगे मैम डायग्राम तो ठीक से दिख नहीं रहा है, कैसे आएगा? तो चलो ठीक है भाई, बना लेते हैं पहले डायग्राम हम लोग, ठीक है, समझ लेते हैं फूल को। तो भाई सबसे पहले क्या होता है, अगर हम फूल की बात करते हैं, ठीक है, एक फूल की संरचना को बनाते हैं, तो भाई हमें पता है कि इस तरीके से एक संरचना पाई जाती है सबसे नीचे की तरफ, जो क्या होता है, पुष्पासन होता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम, पुष्पासन बोलते हैं।
पुष्पासन, ठीक है, यानी कि थैलेमस, ठीक है, थैलेमस हो गया ये, ठीक है। अब बात ये है कि इस पुष्प, पुष्पासन क्यों कहते हैं? देखो ये अपने नाम से बता रहा है, पुष्प प्लस आसन, यानी कि जो पुष्प है, फूल है, उसका आसन। जैसे कि एक राजा का आसन होता है, अपने घर में हम अपने जो ईष्ट देवता हैं, ठीक है, इष्ट देवता या भगवान हैं, उनका क्या करते हैं, आसन लगाते हैं। तो क्या होता है, आसन मतलब उनके बैठने की जगह, ठीक है। तो ऐसे ही ये वो आसन है जिसके ऊपर एक पुष्प क्या करता है, बैठता है, विराजता है, जैसे राजा अपने आसन के ऊपर बैठता है, है ना, ठीक है। तो ये हो गया भाई पुष्पासन। उसके बाद क्या आता है, इस पुष्पासन के बाद इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से क्या होती है, पत्तियां निकली हुई होती हैं इस तरीके से, ठीक है। ये पत्तियां क्या कहलाती हैं भाई, जल्दी बताओ मुझे कमेंट में क्या कहलाती हैं ये। ये कहलाती हैं बाह्यदल, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, कैलेक्स बोलते हैं। क्या कहलाते हैं, बाह्यदल, ठीक है। अब इस बाह्य दल का क्या काम है, ये क्या करता है भाई, ये इस तरीके से होता है, ठीक, इस तरीके से होता है, और ये पुष्प यानी कि फूल को क्या करता है, संभाल के रखता है अपने अंदर, ठीक है। जब वो कली होती है तब भी, और जब वो खिल जाता है तब भी, ये संभाल के रखता है। सोचो अगर ये नहीं होगा, ये कैलेक्स यहाँ पे नहीं होगा तो क्या होगा, जो फूल की पंखुड़ियां होंगी वो इधर उधर इधर उधर हो जाएंगी, ये सहारा देता है उनको, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत सा भाग आता है भाई, इस तरीके से, ठीक है। ये कौन सा भाग होता है, अगर बताओ जल्दी से, ये कौन सा भाग है? ये पुष्प का, एक फूल का सबसे खूबसूरत भाग होता है, ठीक है। कौन सा होता है ये, जल्दी बताओ क्या नाम है इसका। हम्म, तो भाई इसको हम क्या बोलते हैं, दल बोलते हैं। दल यानी कि कोरोला, ठीक है, दल यानी कि कोरोला बोलते हैं इसको, ठीक। उसके बाद क्या आता है भाई, हम्म, उसके बाद पहले कौन सा बनाया जाए, चलो ये बना देते हैं पहले, ठीक है। एक इस तरीके की संरचना पाई जाती है, ठीक है, पुष्प के अंदर, और एक कौन सी पाई जाती है, हम्म, एक इस तरीके की संरचना पाई जाती है, ठीक है, इस तरीके की।
लो अब ठीक हो गया, ठीक है। तो ये दो संरचनाएं इस तरीके से पाई जाती हैं, ठीक है। अब जो ये वाली संरचना होती है ये क्या होता है, ये होता है भाई नर भाग फूल का, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पुमंग। पुमंग यानी कि एंड्रेशियम, एंड्रेशियम, ठीक है, इसको क्या बोला हमने, एंड्रेशियम बोला। अब ये वाला जो भाग होता है, इस भाग को क्या कहते हैं, ये होता है इसका मादा भाग, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, जायांग बोलते हैं, जायांग, ठीक है, यानी कि गाइनीशियम। क्या बोला इसको हमने, गाइनीशियम। आह, आजा, स्पेलिंग गलत हो गई, सी गाइनोशियम, ठीक है, तो ये हो गया गाइनेशियम, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो दल है इसका क्या काम है, इसका काम होता है भाई जो खूबसूरत से क्या होते हैं, क्या होते हैं, कीट होते हैं, जैसे कि मधुमक्खी हो गई, ठीक है, ये क्या करता है, इनको अपनी तरफ आकर्षित करता है। अभी मधुमक्खी क्या करती है, इनसे अपना भोजन भी प्राप्त करती है, है ना। तो भोजन कैसे प्राप्त करती है भाई, अगर इससे क्या देगी, इसका रस लेगी तभी तो क्या बनाएगी वो, हनी, हनी बनाएगी, है ना। और दूसरी बात, साथ साथ यहाँ पर पॉलिनेशन यानी कि परागण की क्रिया भी करती है कि भाई यहाँ जो परागकण होते हैं उसको ले जाती है अपने पैरों में, पंखों में लगा के, कहीं और बैठती है तो वहां पहुंचा देती है, या कहीं और से बैठ के आई है तो वहां के यहाँ आ जाते हैं, तो दोनों काम हो जाते हैं, ठीक है, कि भाई मधुमक्खी को भाई शहद बनाने के लिए खाना मिल जाता है और इनको क्या मिल जाता है, पराग मिल जाते हैं, या ये अपने पराग किसी और के पास पहुंचा देते हैं, ठीक है, ये काम होता है दल का, ठीक। अब ये क्या है भाई, ये है नर भाग, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, इसमें पराग बनते हैं, ठीक है। और मादा भाग में क्या होता है, ऑब्वियस सी बात है, हम सबको मालूम है कि इसमें क्या होता है, इसमें भ्रूण होता है, भ्रूण बनता है अंदर, ठीक है। चलो, तो ये एक हमारे फूल का क्या है, संरचना है, ठीक है, एक पुष्प की संरचना है। तो यहाँ पर हम क्या बोलते हैं भाई कि हमारे पास क्या आया, नंबर वन बाह्य दल, नंबर टू दल, नंबर थ्री पुमंग और नंबर फोर जायांग। ये चार चीजें हमारे पास आ गई। तो नंबर वन पे क्या है, बाह्य दल, बाह्य दल, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, कैलिक्स, ठीक है, बाह्य दल को हमने क्या बोला, कैलिक्स। अब अगर ये एक है तो हम इसको बोलेंगे बाह्य दल, लेकिन अगर समूह में है तो क्या बोलेंगे, बाह्य दल पुंज। तो यहाँ पर पुंज लग जाएगा, ठीक है, समूह में है तो पुंज लग जाएगा। बिल्कुल उसी तरीके से अगर हम इसकी बात करें, सेकंड नंबर पे कौन है, देखो हमारे पास दल, ठीक है, तो यहाँ पर दल आ गया हमारे पास। दल यानी कि क्या हुआ भाई, कोरोला, तो अगर दल क्या है, एक है, तो क्या बोलेंगे हम, दल बोलेंगे। लेकिन समूह में है तो पुंज लग जाएगा, तो क्या बन जाएगा, दल पुंज, दल पुंज बन जाएगा ये, ठीक है। यहाँ पे बाह्य दल पुंज बन जाएगा, ये बाह्य दल पुंज बन जाएगा यहाँ पर, ठीक। चलो नेक्स्ट हमने क्या बोला, नेक्स्ट हमारे पास क्या था, हाँ नेक्स्ट हमारे पास था पुमंग। तो अगर हम पुमंग की बात करते हैं, पुमंग यानी कि एंड्रीशियम, ठीक है, एंड्रीशियम। तो भाई ये जो एंड्रीशियम होते हैं, यहाँ पर क्या सीन होता है कि जो पुंकेसर होते हैं ना, एक नाम आपने सुना होगा पुंकेसर, ठीक है। तो जो पुंकेसर का समूह होता है, क्या लिख रही हूं, जो पुंकेसर का समूह हुआ, समूह, ठीक है, वो क्या कहलाएगा, पुमंग कहलाएगा। अगर एक है तो पुंकेसर कहलाएगा, ठीक है, अगर एक है तो पुंकेसर। और पुंकेसर क्या होता है, इसको हम कहते हैं स्टेमेन, ठीक है, क्या बोला इसको, स्टेमेन बोला। एक है पुंकेसर, एक है तो क्या कहलाएगा, अगर ये देखो, अगर ये संख्या में एक है नर भाग, तो क्या कहलाएगा, ये पुंकेसर कहलाएगा। अगर ये पुंकेसर समूह में है तो क्या कहलाएगा, ये पुमंग कहलाएगा, ठीक है। फिर हमारा चौथा कौन सा है, जायांग, यानी कि जो मादा वाला भाग है, ठीक है। तो अगर हम मादा वाले भाग की बात करते हैं तो भाई क्या है, कौन सा कलर उठाएं, चलो रेड उठा लेते हैं। तो जायांग, ठीक है, जायांग यानी कि गाइनीशियम, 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 ठीक है। <coughs> अब गाइनीशियम में आपने एक और नाम सुना होगा, स्त्री केसर, ठीक है, स्त्री केसर, जिसको हम क्या बोलते हैं, पिस्टल, ठीक है। तो भाई अगर ये संरचना, अगर ये संरचना एक नंबर में मौजूद है, सिर्फ एक है वहां पर, तो क्या कहलाएगा, ये स्त्री केसर कहलाएगा। अगर ये एक में मौजूद है, एक ही संरचना है। लेकिन अगर ये संरचना एक से ज्यादा है तो क्या कहलाएगा, ये जायांग कहलाएगा, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? हम्म, यहां तक समझ में आ गया सबको कि असल में यहाँ चल क्या रहा है खेल, है ना? मुझे नहीं लगता कोई डाउट होना चाहिए यहाँ पर, बिल्कुल क्लियर हो गया है। चलो आगे बढ़ते हैं, पढ़ाई पे ध्यान दे दो, चैटिंग में ध्यान मत दो इतना, हाँ चलो।
चलो अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, हुँ? कि भाई जो पुष्प क्या होते हैं, प्रजनन के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि पुष्प ही ऐसा भाग है जिसमें नर और मादा दोनों मौजूद होते हैं, ठीक है। और हमने क्या पढ़ा है कि भाई प्रजनन तभी होता है जब नर और मादा दोनों मौजूद होते हैं, ठीक है। तो पुष्प में क्या है, नर और मादा दोनों संरचनाएं हैं जो हमने यहाँ पर देखी थी। हम्म? आवृत बीजियों में ये लैंगिक प्रजनन के लिए होते हैं। आवृत बीजी यानी कि जो फूल वाले पौधे होते हैं उसमें नर और मादा दोनों मौजूद होते हैं, तो वहां पर इनका एक अलग ही रोल है, ठीक। एक प्रारूपी पुष्प में विभिन्न प्रकार के विन्यास मौजूद होते हैं, ठीक है। अलग अलग प्रकार के क्या होते हैं, विन्यास होते हैं, जो क्रमिक रूप से फूले हुए पुष्पावृंत, पुष्पावृंत जिसे पुष्पासन कहते हैं, पर लगे रहते हैं, ठीक है। यहाँ देखा था ना हमने कितने ये लगे हुए हैं इसके ऊपर, है ना। हम्म, जैसे कि कैलिक्स, कोरोला, पुमंग और जायांग, जो हमने अभी सब कुछ किया है यहाँ पर डिस्कस किया है, ठीक है। चलो अब क्या आया, अच्छा अब बाह्य दल की बात करते हैं, ठीक। चलो तो अगर बाह्य दल की हम बात करते हैं तो बाह्य दल के आधार पर क्या होता है, हम पुष्प को डिवाइड करते हैं, ठीक है। बाह्य दल के आधार पर अगर हम पुष्प को डिवाइड करते हैं तो ये दो प्रकार का होता है, ठीक। कौन कौन से दो प्रकार होते हैं, जल्दी से कमेंट में बताओ मुझे कि भाई बाह्य दल के आधार पर क्या है कि पुष्प कौन कौन से प्रकार के होते हैं, जल्दी। तो भाई पहला क्या आ गया हमारा, संयुक्त, संयुक्त बाह्य दल पुष्प, ठीक है, पहला तो ये आ जाएगा हमारा, ठीक है। दूसरा कौन सा आएगा, दूसरा आएगा पृथक, पृथक, पृथक बाह्यदल पुष्प, ठीक है। दूसरा आ गया पृथक बाह्यदल पुष्प। तो यहाँ पर समझने के लिए आपको क्या करना है, दो एग्जाम्पल लेते हैं अलग-अलग फूलों के, ठीक है। तो सबसे अच्छा एग्जाम्पल एक तो हम गुड़हल का फूल ले सकते हैं, ठीक है, पृथक के लिए, क्योंकि उसमें क्या होता है कि आप हर एक पार्ट को क्या है अलग-अलग कर सकते हो बहुत इजीली, ठीक है, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है उसके अंदर, ठीक है। और, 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 और अगर हम संयुक्त बाह्य दल की बात करें तो चलो एक काम करते हैं, यहाँ पर लेते हैं हम किसका, गेंदे का फूल लेते हैं, ठीक है। तो गेंदे के फूल को अगर कभी देखा होगा तो इस तरीके से जो उसके क्या होते हैं बाह्य दल होते हैं, वो ऐसे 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 होते हैं, ठीक है। और उसके ऊपर जो पुष्प होते हैं वो कैसे होते हैं, इस तरीके से उसकी ऊपर ही पीले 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 पुष्प होते हैं, ऐसे ही होते हैं ना, है याद आ गया आप लोगों को देख के, इसी तरीके से लगा हुआ होता है।
तो ये क्या हो गया भाई इसके, ये बाह्य दल थे, हम्म, बाह्य दल, ठीक है। और ये क्या हो गए उसके, पत्तियां हो गई भाई पुष्प की, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो जाते हैं। लेकिन वही बात अगर हम किसकी करते हैं, गुड़हल की फूल की करते हैं, तो गुड़हल के फूल में आपने देखा होगा, मैंने बत-, क्या बताया था अभी, इस तरीके से वहां पे पत्तियां मौजूद होती हैं, ठीक है। ये क्या होती है, पृथक होती है, मतलब अलग-अलग होती हैं। और इसके ऊपर फूल कैसा होता है, हाँ, फूल इस तरीके से इसके अंदर ऊपर मौजूद होता है, ठीक है, ऐसे मौजूद होता है इसके ऊपर पुष्प, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, ये क्या हो गए, फूल की पत्तियां हैं भाई, ठीक है। और ये क्या हो गया, बाह्य दल हो गया, है ना। तो यहाँ पर क्या है, इस यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, पृथक, ठीक है, यानी कि अलग-अलग है, ठीक है, अलग-अलग है, क्या, बाह्य दल, ठीक है। यहाँ पर पृथक का मतलब होता है आइसोलेट, अलग-अलग होना। लेकिन अगर यहाँ की बात करते हैं बाह्य दल की, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये चिपके हुए हैं, ठीक है, चिपके हुए बोल सकते हैं, या फिर मिले हुए बोल सकते हैं, या फिर इससे भी अच्छा समूह में बोल सकते हैं कि समूह में है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, हमारे गेंदे का फूल का एग्जाम्पल आ जाएगा और यहाँ गुड़हल के फूल का। यहाँ तक क्लियर सबको? जल्दी बताओ, सबको क्लियर यहाँ तक? तो हम आगे कहानी को बढ़ाते हैं। मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में आपको परेशानी होनी चाहिए, क्योंकि इतने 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 इजी तरीके से समझा रही हूँ कि आ जाना चाहिए समझ में। <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आपका गेंदे का फूल देखो, ऐसा ही होता है ना, ऐसी तो बनाया देखो मैंने, कहाँ गया, ये देखो, है ना, ऐसे ही है। और ये क्या है देखो, हमारा गुड़हल का फूल। तो इसमें क्या है, ये देखो पृथक है, अलग अलग है, और इसमें कैसे होते हैं, ये चिपके हुए होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बाह्य दल के बारे में अगर हम बात करते हैं भाई, तो यहाँ क्या है, ये सब वही है जो मैंने अभी आपको क्या किया है, बताया है पीछे, ठीक है, कि भाई ये क्या होते हैं, हरी पत्तियों की तरह होते हैं, कली की अवस्था में फूल की रक्षा करते हैं। कली क्या, अगर वो पूरे के पूरा पौधा भी बन, मतलब पूरा फूल बन जाता है तब भी उसकी क्या करते हैं, रक्षा करते हैं, ठीक है। और जुड़े हुए क्या होते हैं, ये बाह्य दल यानी कैलिक संयुक्त बाह्य दली होते हैं, ठीक है। और दूसरे क्या होता है, पृथक बाह्य दली, जो हमने अभी यहाँ पर देखो बात की है ये, ठीक है।
चलो ओके, आगे बढ़ते हैं। अब अभी हमने बाह्य दल के बारे में बात करी, फिर दूसरे नंबर पे क्या बोला था हमने, दल बोला था कि दल है तो मतलब कि संख्या में एक है, ठीक। लेकिन अगर एक से ज्यादा है तो वहां पुंज लग जाएगा, यानी कि दल पुंज हो जाएगा, ठीक है। तो दल को क्या बोलते हैं हम, कोरोला बोलते हैं इसको, कोरोला, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, दल के हिसाब से भी पुष्पों को दो भागों में बांटा गया है, इसको दो भागों में बांटा गया है। तो पहला और दूसरा, पहला क्या हुआ, संयुक्त दल पुष्प, ठीक है, संयुक्त दल पुष्प, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला वाला, ठीक है। दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा आता है पृथक्कृत, पृथक्कृत दल पुष्प, ठीक है। दूसरा आता है ये हमारे पास। यहाँ पर अगर हम फूलों की बात करें कि भाई पत्तियां कैसी होती हैं, तो यहाँ पर ये क्या होती हैं, एक दूसरे से इस तरीके से जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ सब जुड़ी हुई होती हैं। लेकिन अगर पृथक्कृत में बात करते हैं तो यहाँ पर पत्तियां कैसी होती हैं, यहाँ पर भाई इस तरीके से होती हैं, ऐसे करके, ठीक है, यहाँ पर ऐसे होती है, बीच में जगह होती है, लेकिन इसमें एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है, ठीक है। तो इसके हिसाब से क्या होता है भाई, हम यहाँ कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, जो दल हैं वो मिले हुए हैं, मिले हुए होंगे यहाँ पे जो दल हैं, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, ये जो दल हैं वो क्या है, अलग-अलग है, अलग-अलग, ठीक है। यहाँ पे क्लियर, बहुत इजी अच्छे तरीके से समझा रही हूँ, समझ लो, ठीक है। पढ़ाई में ध्यान दे लो, नहीं दोगे फिर कल को आप ही को दिक्कत होगी, नहीं समझ में आएगा तो बोलोगे मैम नहीं समझ में आया, हमारा एरोप्लेन उड़ गया है, ठीक है। तो एरोप्लेन मत उड़ने दो। हम्म, चलो ये देखो, ये दल के बारे में है कि दल का काम क्या है, ये क्या होता है भाई, सर्वाधिक आकर्षक भाग है जो अपने रंग और सुगंध आदि द्वारा परागकर्ताओं को आकर्षित करने का कार्य करता है, जो इसका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट काम है, ठीक है। अगर ये खूबसूरत नहीं होंगे, देखो हर चीज ऐसी है, हर चीज कोरिलेटेड है कि हर चीज खूबसूरत चीज के ऊपर अट्रैक्ट हो जाती है, है ना। हर जो भी खूबसूरत चीज होती है हमारा मन उसके ऊपर अपने आप चला जाता है। तो अगर ये दल खूबसूरत नहीं होंगे तो जो कीट हैं, ठीक है, जैसे मधुमक्खी है, चिड़िया है, इसके पक्षी हैं, इसके ऊपर आके कैसे बैठेंगे, है ना। हम्म, चलो अब बात करते हैं हम पुंकेसर की। अगर हम पुंकेसर बोले तो पुंकेसर क्या होता है, ये पुंकेसर क्या है भाई, ये है नर जननांग, ठीक है, ये क्या है? नर जननांग संरचना होती है, संरचना, ठीक है, नर जननांग संरचना यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो चलो एक बार इसका स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। इस तरीके से होता है भाई, ये क्या है? हाँ, अब ये क्या होता है, ये दो भागों से मिलके बना हुआ होता है। ये क्या है? दो भागों से मिलके, दो भागों से मिलकर बना हुआ होता है, होता है। कौन कौन से होते हैं वो दो भाग? वो दो भाग है आपके, एक तो ये वाला और एक ये वाला। अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये तंतुनुमा संरचना है, जिसको हम तंतु भी कहते हैं, यानी कि फिलामेंट, ठीक है। और ये क्या होता है? परागकोश, परागकोश यानी कि एंथर जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये होता है एंथर। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, कौन से दो भाग हैं? एक तो भाई परागकोश हो गया है ना, और दूसरा क्या हो गया, तंतु। तो ये दो भागों से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक। ये था हमारे पुंकेसर के बारे में। इन चीजों को यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा अच्छे से समझ लो, याद कर लो, because अगली क्लास में जब आप आओगे ना तो इसके बारे में बिल्कुल एकदम खुल के पढ़ोगे, ठीक है। अभी इनको भी हम आगे और अच्छे से ब्रीफ में लेके जाएंगे, टेंशन मत लो, ताकि आपको ट्वेल्थ क्लास में बिल्कुल भी परेशानी ना हो इन चीजों को समझने के लिए। इतने अच्छे तरीके से समझाएंगे बिल्कुल, लेकिन आपको शांति बना के रखनी होगी, कॉन्सेंट्रेट करना होगा, समझना होगा चीजों को, तभी समझ में आएगा, वरना नहीं आएगा, ठीक है, वरना एरोप्लेन उड़ जाएगा हमेशा की तरह। चलो ये देखो, ये पुंकेसर है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये नर जनन अंग होता है, हमने बात करी थी, ठीक है। पतला तंतु का समान होता है, ठीक है, ये जो होता है, ठीक है। शीर्ष भाग पर परागकोश होता है, ठीक है, शीर्ष भाग पर परागकोश होता है, जो हमने यहाँ पर बोल दिया, ठीक है, जिसमें परागकण होते हैं। इसका मुख्य कार्य परागकणों को उत्पन्न करना होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, परागकण बनते हैं, जो हम आगे चल के भी बात करेंगे। फिर आता है हमारे पास स्त्री केसर, यानी कि स्त्री केसर क्या है भाई, पिस्टिल, ठीक है। स्त्री केसर को क्या बोला हमने, पिस्टिल, पिस्टिल। ये क्या होता है, मादा जननांग संरचना है ये, ठीक है, मादा जननांग संरचना होती है ये। अब ये जो मादा जननांग संरचना है ये किससे बनी हुई होती है? तीन भागों से। ठीक है, किससे बनी है ये? इसमें तीन भाग होते हैं। तीन भाग कौन कौन से होते हैं वो तीन भाग? चलो देख लेते हैं, एक बार बना लेते हैं। हम्म तो भाई इसकी संरचना कुछ इस तरीके से होती है। ठीक है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है ये। अब सबसे ऊपर यहाँ पर जो भाग होता है वो सबसे टॉप का होता है। देखो यहाँ जो नाम है ना वो अपने आप को दर्शाता है, जैसे इसको कहते हैं हम स्टिग्मा। ठीक है, यानी कि कोई चीज स्टिक हो रही है, चिपक रही है यहाँ पर, इसीलिए इसका नाम स्टिग्मा रखा गया है। और जिसको हमने हिंदी में क्या बोला भाई, इसको बोला वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र यानी कि स्टिग्मा। ठीक है, अब ये वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं वर्तिका, लेकिन इसका नाम क्या सोच के रखा गया है? स्टाइल रखा गया है कि भाई स्टाइल। ठीक है, क्यों भाई? ये बहुत ही पतली दुबली सी है, स्टाइल में है, इसीलिए इसका नाम स्टाइल रखा गया है। अब यहाँ पर हमारा तीसरा भाग आता है अंडाशय, जिसमें क्या होता है? अंडा होता है, यानी कि ये क्या है? हमारी ओवरी है। ठीक है, अब अंडाशय में क्या होता है भाई? यहाँ पर स्ट्रक्चर मौजूद होता है कुछ, एक इस तरीके से, इस तरीके से और फिर यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर तो अगर मैं इस स्ट्रक्चर की बात करती हूँ तो ये कहलाता है बीजांड। ठीक है, बीजांड के अंदर क्या होता है? बीज होता है। ठीक है, इसके अंदर क्या हुआ? बीज हो गया। और बीज के अंदर क्या होता है? भ्रूण होता है। ठीक है, यानी कि एम्ब्रियो। ठीक है, बीज यानी कि सीड। ठीक है, तो यहाँ पर ये केस है सारा। ठीक है ना, चलो अब ये पूरे स्ट्रक्चर आप आगे चल के समझोगे कि भाई ये मैडम जी क्या लिख रही हैं, क्या समझाना चाह रही हैं। तो तीन भाग कौन से हैं भाई इसके? वर्तिकाग्र, ठीक है, पहला, दूसरा क्या है? वर्तिका, ठीक है, और तीसरा है अंडाशय। ये तीन भागों से मिलके बनता है। करेक्ट, यहाँ तक सबको समझ में आ गया? मुझे नहीं लगता कि किसी को दिक्कत होनी चाहिए समझने में। ठीक है, यहाँ पर एक चीज और समझो कि यहाँ पर क्या होता है, ये जो अंडाशय होता है ये आगे चल के फल में बदल जाता है।
यही वो अंडाशय है जो आगे चल के फल में बदलता है। और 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 क्या इसके अंदर जो संरचना है ये बीजांड, इसके अंदर क्या है, बीज है, बीज के अंदर भ्रूण है। तो ये जो बीजांड है, ठीक है, ये जो बीजांड है, ठीक है, इसके अंदर जो बीज है ये फर्टिलाइजेशन के बाद यानी कि निषेचन के बाद, यानी कि निषेचन के बाद किसमें बदलता है? हाँ, ये तो ऊपर का क्या होता है, फल में बदल जाता है, और ये किसमें बदल जाता है, बीज में बदल जाता है, ठीक है। हम्म <clears throat> तो यहाँ तक मुझे लगता है कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि भाई अब तक हमने क्या देखा, यहाँ क्या चल रहा है, ठीक है। तो अंडाशय किसमें बदल गया आपका? अंडाशय फल में बदल गया, यानी कि जो फल के बाहर का हिस्सा होता है, और ये जो बीजांड है वो किसमें बदल जाता है, बीज में बदल जाता है, ठीक है। ये थी पूरी कहानी। तो आज के लिए बस इतना ही है, लेकिन चलने से पहले यहाँ पर स्त्री केसर को और अच्छे से देख लो, ठीक है, कि भाई स्त्री केसर का फूल मादा जनन अंग है, ठीक है। स्त्री केसर एक फूल का, स्त्री केसर एक फूल का मादा जनन अंग है जिसके शीर्ष पर एक वर्तिकाग्र होता है, उसके बाद वर्तिका है और फिर अंडाशय होता है सबसे नीचे, ठीक है। स्त्री केसर एक फूल का बीजांड उत्पादक है, ठीक है, बीजांड यानी कि जिसके अंदर बीज है। चलो अगर हम पुष्पदल विन्यास की बात करते हैं भाई, अगर हम बोलते हैं तो ये क्या है कि पुष्पदल विन्यास जो होता है ये पुष्पकली में उसी चक्र की अन्य इकाइयों के सापेक्ष बाह्य दल अथवा दल पर लगे रहने के क्रम को पुष्पदल विन्यास कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर? बिल्कुल थम्स अप दिखा के बोल दो कि यहाँ तक बिल्कुल क्लियर आ गया है मैडम, अब आगे कहानी शुरू कर दो, ठीक है, जल्दी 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 चलो, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब जो है भाई जो पुष्पदल विन्यास है वो उस कितने प्रकार का है? तो भाई मुख्य चार प्रकार का होता है, ठीक है। कौन सा हुआ? कोर कोर स्पर्शी हुआ, ठीक है। फिर दूसरा क्या हुआ भाई? कोर स्पर्शी, व्यावर्तित, कोरछादी और लास्ट में क्या हुआ? वैक्सिलरी, ठीक है। चलो फटाफट से इनको डायग्राम के मीडियम से समझते हैं कि ये कैसे हैं, किसमें पाए जाते हैं और कैसी इनकी संरचना होती है, उसके बाद हम ये देखेंगे। हम्म चलो तो सबसे पहले आ जाओ। हम्म सबसे पहले हम अगर पुष्पदल विन्यास की बात कर रहे हैं, हमने बोला है चार तरीके का होता है, ठीक है।
एक, दो और तीन, चार तरीके का है। पहला क्या हमने बोला? पहला बोला हमने भाई कोर स्पर्शी, कोर स्पर्शी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? वेलवेट, ठीक है, कोर स्पर्शी यानी कि वेलवेट। दूसरा क्या हुआ? व्यवर्तित, व्यवर्तित यानी कि ट्विस्टेड, ठीक है। तीसरा क्या आता है हमारा? तीसरा आता है कोर छादी, ठीक है, यानी कि इम्ब्रिकेट, ठीक है। और लास्ट में क्या आता है हमारा? लास्ट में आता है वैक्सिलरी, वैक्सिलरी, ठीक है। तो ये क्या है? चार प्रकार हैं इसके, ठीक। ये क्या होगा? चार प्रकार। चलो देख लेते हैं भाई कि इनका डायग्राम कैसे बनता है, इनकी संरचना कैसे होती है। तो अगर हम कोर स्पर्शी की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं? ये कुछ इस तरीके से मौजूद होते हैं। ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करते हैं, ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करते हैं, पास पास लगे हुए हैं लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, एकदम पास पास है लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहे हैं। ये किस में होते हैं? ये आ, जिन ये किस में पाए जाते हैं? जिनमें क्या होता है, दल उनके कोर को जो है क्या करते हैं, कहाँ लिखूं, एक ही लाइन में मतलब मौजूद होते हैं। यहाँ पर आप ये चीज समझ लो कि यहाँ पर क्या है कि जिनमें उनके जो कोर होते हैं एक ही लाइन पर होते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि वो स्वतंत्र होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, ठीक है, या फिर ओवरलैप नहीं करते हैं, ये भी कह सकते हैं। हम्म, और ये किस तरह में पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आपके कैलोट्रोपस में, कैलोट्रोपस, ठीक है। तो इसका अगर मैं फूल बनाऊंगी तो कैसा फूल होगा भाई? अगर ये है ना तो ये देखो, ये जुड़े हुए तो हैं लेकिन एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे, पास पास है लेकिन मतलब एक दूसरे के ऊपर नहीं है। वहीं अगर हम व्यवर्तित की बात करते हैं तो व्यवर्तित में क्या होता है कि एक सिरा अंदर होता है, एक सिरा बाहर आ जाता है, इस तरीके से, ठीक है। देखो कैसे, एक सिरा अंदर है, एक सिरा बाहर, एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, ठीक है। तो ये इस तरीके से होता है। यहाँ पर क्या होता है, जो कोर होता है, ठीक है, वो एक कोर जो होता है दूसरे कोर से ढका हुआ होता है। कोर जो एक कोर दूसरे से ढका हुआ होता है, ठीक है, एक कोर जो है दूसरे से ढका हुआ होता है। और ये किसमें देखने को मिलेगा आपको? ये आपको बहुत ही आसानी से भिंडी में देखने मिल जाएगा। भिंडी में कह सकते हैं, ठीक है, गुड़हल में कह सकते हैं, गुड़हल, ठीक है। तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए, ठीक। चलो अगर अब अगर हम कोर छाती की बात करते हैं तो यहाँ पर सिर्फ ये एक जो कोर होता है वो अंदर की तरफ होता है, बाकी क्या होते हैं, बाकी खुले हुए होते हैं, ठीक है, बाकी क्या होते हैं, खुले हुए होते हैं, ठीक। अब ये किसमें पाया जाता है, आ, कौन सा कलर उठाएँ, ये उठा लेते हैं, चलो। ये किसमें पाया जाता है, ये आपको गुलमोहर में मिलेगा देखने, गुलमोहर, ठीक है। और दूसरा किसमें मिलेगा भाई, केसिया में, दूसरा ये आपको केसिया में देखने को मिल जाएगा, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम वेक्सिलरी की बात करते हैं तो यहाँ थोड़ा सा अनोखी चीज हमको देखने को मिलती है। यहाँ पर ये जो दल होते हैं कौन से फॉर्म में मिलते हैं हमको देखने के लिए, ये हमको मिलते हैं कौन से, one plus two plus two form में देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलो डायग्राम से देखते हैं कि one plus two plus two क्या चीज है। चलो तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक ये जो भाग होता है, ठीक है, ये इस तरीके से होता है, फिर यहाँ पर इस तरीके से होता है और फिर लास्ट में ऐसे करके एक और होता है, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो बाहर वाला दल होता है इसको क्या बोलते हैं, मानक दल, ठीक। ये जो बाहर वाला दल होता है इसके अंदर दो दल छोटे-छोटे ऐसे मौजूद होते हैं इस तरीके से, फिर उसके अंदर भी दो ऐसे मौजूद होते हैं जो जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हुआ, one plus two plus two, ठीक है। तो one plus two plus two इसलिए है यहाँ पर। और ये हमें कहाँ देखने को मिल रहा है, ये हमको कहाँ देखने में, मटर में मिलेगा और सेम में देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलो यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया है, है ना। मुझे लगता नहीं है कि कोई भी दिक्कत यहाँ पे होनी चाहिए, लेकिन फिर भी एक बार और समझा देती हूँ, ठीक। तो भाई ये क्या है, पुष्पदल विन्यास यानी कि एस्टिवेशन ऑफ फ्लावर, इस चार प्रकार का होता है। चार प्रकार से क्या होता है, फ्लावर का विन्यास होता है कि दल किस तरीके से एक पुष्प के ऊपर मौजूद है, ठीक है। कोर स्पर्शी, व्यवर्तित, कोर छादी और वेक्सिलरी, चार तरीके हैं ये। यहाँ पर ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं लेकिन स्वतंत्र हैं, ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को परेशान नहीं कर रहे हैं। यहाँ क्या है, व्यवर्तित यानी कि ट्विस्टेड, ट्विस्ट क्या होता है, मुड़ा हुआ, है ना। तो यहाँ क्या होता है कि भाई एक सिरा अंदर होता है, एक बाहर होता है। ये जो एक कोर है वो दूसरे के कोर को ढक लेता है इस तरीके से ऊपर, ठीक है। तीसरा है कोर छादी, जहां सिर्फ ये एक ही कोर है जो अंदर की तरफ रहता है, बाकी स्वतंत्र होते हैं। लास्ट वाले में क्या होता है, ये थोड़ा सा अनोखा हो जाता है, one plus two plus two की फॉर्म में पाए जाते हैं दल यहाँ पर, कि भाई सबसे ऊपर वाला जो है बाकी दूसरे जो हैं चार उनको ढके हुए होता है, ठीक है। बड़ा वाले को मानक दल कहते हैं, उसके अंदर छोटे होते हैं दो, ठीक है, दल, और उन दो के अंदर भी दो और छोटे से होते हैं जो आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो ये हमारा पुष्पदल विन्यास है। फटाफट से थम्स अप दिखा दो ताकि मुझे पता चल जाए कि आपको समझ में आ चुका है। फटाफट से, फटाफट से, ताकि हम क्लास को क्या करें, आगे बढ़ा लें। हाँ, जल्दी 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 भाई, कमेंट्स में बताते रहा करो कि मजा आ रहा है पढ़ने में, हाँ बताते रहा करो। चलो आगे बढ़ते हैं। पहले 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 आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे समझ लेते हैं, ये हम भूल गए समझाना भाई आगे। तो जब चक्र के बाह्य दल अथवा दल एक दूसरे के किनारों को केवल स्पर्श करते हैं तो उसे कोर स्पर्शी कहते हैं। ये देखो, सिर्फ स्पर्श कर रहे हैं लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, तो इसको हमने क्या बोला, कोर स्पर्शी बोला, ठीक। जैसे कैलोट्रोपिस में मिलता है, ठीक है ना। दूसरा क्या है, किसी दल अथवा बाह्य दल का किनारा अगले दल पर तथा दूसरे तीसरे आदि पर अतिव्याप्त हो तो उसे व्यवर्तित कहते हैं। मतलब जो एक कोर है वो दूसरे कोर के एक किनारे को, एक कोर का किनारा दूसरे कोर के किनारे को ढक लेता है। तब किसमें पाया जाता है, गुड़हल में, भिंडी में और कपास में, ठीक है। यदि बाह्य दल अथवा दल दूसरे अति पर अतिव्याप्त हो तो उसकी कोई विशेष दिशा नहीं होती है, ठीक है। इस प्रकार की स्थिति को कोर छादी कहते हैं, ठीक है। उदाहरण है केसिया और गुलमोहर, जहां बोला था सिर्फ एक ही कोर होता है जो क्या होता है, अंदर की तरफ होता है, बाकी सब क्या होते हैं, बाहर होते हैं, ठीक है। मटर सेम में क्या होते हैं, पांच दल होते हैं। पांच दल कैसे बताए थे, इस तरीके से ऐसे करके, ठीक है, ऐसे बताए थे। इसको क्या बोला था, ये क्या है, मानक दल है ये, ठीक। इनमें से सबसे बड़ा मानक ये रहा, सबसे बड़ा मानक दो पार्श्वी को, दो पार्श्वी को पंख और ये दो सबसे बड़े, दो सबसे छोटे अग्रदलों को, जिन्हें हम कूटक कहते हैं, अतिव्याप्ति करते हैं, ठीक है। दो पार्श्वी, इनको क्या बोलते हैं हम, पंख बोलते हैं, ठीक है। और जो दो सबसे छोटे हैं ये अंदर वाले, इनको क्या बोला, पंख बोला। और जो अंदर वाले हैं इनको क्या बोला, कूटक।
ठीक है, इनको क्या करते हैं, अति क्या करते हैं, अति व्याप्ति करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार के पुष्पदल विन्यास को वेक्सिलरी अथवा पैपिलियोनस कहते हैं। क्लियर यहाँ तक है ना? हाँ, साथ साथ जो है भाई नीचे को उसमें ना कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना ताकि आप सभी को पीडीएफ मिल जाए, क्योंकि बहुत से बच्चे जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है फिर बोलते हैं पीडीएफ पीडीएफ पीडीएफ। पीडीएफ तब मिलेगी जब ज्वाइन करोगे, नहीं ज्वाइन करोगे तो कहाँ से मिलेगी, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, चलो अब बात करते हैं हम पुमंग के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर हमने पुष्पदल विन्यास खत्म कर लिया है, छोटू सा था बिल्कुल, समझ में आ गया है अच्छे तरीके से, पूरी कोशिश की है समझाने की, अच्छे तरीके से नहीं समझ में आया है तो लिंक को दोबारा ओपन करके पढ़ लेना। ठीक है, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना ताकि आपको समझने में आसानी हो, नोट्स आसानी से बन जाए। ये जो पीडीएफ है इससे same as it is notes बना लेना, यकीन मानो बहुत फायदा मिलेगा। चलो अब हम पुमंग की बात करते हैं। पुमंग क्या बोला हमने भाई, एंड्रीशियम। ठीक है, और ये क्या होता है, नर जननांग भाग होता है। ठीक है, नर भाग होता है, नर जननांग भाग होता है या नर भाग होता है, लिख लो कोई बात नहीं। लेकिन पुमंग होता क्या है, ये होता है भाई जो पुंकेसर होते हैं, जो पुंकेसर होते हैं उसका समूह होता है। ठीक है, जो पुंकेसर होते हैं उसका समूह होता है। अब ये जो पुमंग है, ठीक है, ये क्या होता है, दो भागों से मिलके बना होता है, दो भागों से, दो भागों से मिलकर बना होता है। ठीक है, कौन से दो भाग हो गए भाई, दो भाग हो गए, कौन से, एक तो परागकोश हो गया, परागकोश, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एंथर बोलते हैं। दूसरा क्या हो गया, तंतु हो गया, इसको पुतंतु भी बोलते हैं, इंग्लिश में इसको फिलामेंट बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये दो भागों में मिलके बना हुआ होता है। चलो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, है ना, थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं, कहाँ समझे, नेक्स्ट पेज पे समझ लेते हैं। चलो मैं बनाती हूँ अब ये पुमंग की संरचना को बनाते हैं, देखते हैं। तो भाई मैंने क्या बोला कि पुमंग क्या होता है, पुंकेसर का समूह। सपोज करो ये कोई फूल था, हाँ, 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 हम्म, चलो ये क्या है, इस तरीके से हमने चलो संरचना बना देते हैं ये फूल की।
ये खूब सारे क्या है इस पे, पुंकेसर हैं, ठीक है, खूब सारे क्या है ये पुंकेसर हैं। अब हमने क्या बोला कि अगर ये जो समूह है, ये जो समूह है, तो समूह क्या कहलाएगा, पुमंग कहलाएगा, ठीक है। लेकिन वही अगर ये क्या है, अकेला है, हम्म, ये अगर हम इस अकेले की बात करते हैं, अकेले की, तो ये अकेला क्या है, पुंकेसर, ठीक है, अकेला क्या है, पुंकेसर है। ये अगर समूह में है, सारे हैं, तो ये क्या है, पुमंग है, अकेला है तो पुंकेसर है। चलो अब इस अकेले वाले को हम बाहर लेकर आते हैं और समझते हैं थोड़ा सा। लो भाई ये आ गया, ये इस तरीके से, लो भाई ये बन गया आपका क्या, ये क्या है आपका पुंकेसर। अब हमने क्या बोला, ये जो पुंकेसर है ये दो भागों से मिलके बना हुआ है। कौन से दो भाग, ये वाला भाग क्या है भाई, हाँ ये वाला भाग है आपका परागकोश, पराग कोश, ठीक है, जिसको क्या बोला हमने, परागकोश, जिसको हमने बोला एंथर, ठीक। और जो ये वाला भाग है, लंबी सी तंतु जैसी संरचना, ये क्या है, तंतु यानी कि फिलामेंट, ठीक है, इसको पुतंतु भी बोला जाता है, ठीक है। तो कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, पुतंतु भी समझ लो आप, तंतु भी समझ लो, दोनों सेम चीज है। हम्म ठीक है, तो हमारे को ये यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अगर हम इसकी बात करते हैं, ये जो आपका एंथर है इस तरीके से मौजूद है ये, ठीक है। इसको जब हम काटेंगे ऐसे करके, कौन सा है ये, अनुप्रस्थ काट, अनुप्रस्थ काट करेंगे इसका अगर हम, ठीक है। अनुप्रस्थ काट मतलब सपोज करो ये आपका एंथर है, मैं इसको यहाँ से काटती हूँ बीच में से, ऐसे गोलाई में काटूँगी तो वो क्या कहलाएगा, अनुप्रस्थ काट कहलाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ से ऐसे काट दूँगी तो ये संरचना मुझे कैसी नजर आएगी, कुछ इस तरीके से नजर आएगी, ऐसे करके, ठीक है। ये संरचना मुझे ऐसे नजर आएगी और यहाँ पे क्या है, ये दो पालियों में विभाजित होती है, एक पाली ये रही, एक पाली ये रही, ठीक है। एक पाली, ये क्या है, दो पाली, ठीक है, एक पाली और दो पाली, और एक पाली में क्या होता है, दो कोष्ठ होते हैं, यानी कि इन दोनों पालियों में कितने हैं, चार कोष्ठ हैं। ठीक है, ये लो, ये चार कोष्ठ इस तरीके से यहाँ पर आ गए। लो नाम लिख देते हैं, एक हो गया, दो हो गए, तीन हो गए, और ये क्या है, चार। क्या है ये, कोष्ठ। लिख देती हूं ताकि आप लोग भूलो ना। ठीक है, क्या हो गए, ये दो पाली से मिलकर बना हुआ होता है। ठीक है, और दो पालियों में क्या होते हैं, चार कोष्ठ होते हैं। ठीक है, ये जो गोल गोल सी संरचनाएं देख रहे हो आप, ये क्या है, कोष्ठ हैं। अब यहाँ पर भाई क्या होता है, यहाँ जो कोष्ठ होते हैं इनमें क्या होता है, लघु बीजाणु। ये क्या है, लघु बीजाणु, बीजाणु धानी कहते हैं इनको। ठीक है, इन्हें क्या बोलते हैं, लघु बीजाणु धानी कहते हैं। ये जो कोष्ठ होते हैं इनको क्या बोला हमने, लघु बीजाणु धानी कहते हैं इनको। और ये कैसी संरचना होती है, ये होती है टू एन। ठीक है, डिप्लॉइड होती है। ये कैसी होती है, टू एन, यानी कि डिप्लॉइड होती है ये संरचना। अब ये जो लघु बीजाणुधानी होते हैं, यहाँ पर क्या होता है, जब अर्धसूत्री विभाजन होता है, ये चीजें कब समझोगे आप, जब आगे आप ट्वेल्थ में आओगे। मैंने क्या बोला कि यहाँ पर इन पूरी चीजों का ट्वेल्थ क्लास में पूरा एक चैप्टर है जिसको समझना बहुत जरूरी है। नहीं समझोगे तो बेटा एरोप्लेन उड़ जाएगा। तो अपने को एरोप्लेन नहीं उड़ाना है, ठीक है, अपने को इसको पकड़ के रखना है। इसीलिए मैंने बोला कि चीजें अच्छे से आराम से समझ लो। ठीक है, बातें करोगे, चैटिंग करोगे, यकीन मानो कुछ समझ में नहीं आएगा। फिर बोलोगे मैम हमको ये समझ में नहीं आया है, वो समझ में नहीं आया है। अब ये दोनों चीजें समझने के लिए आपको कंसंट्रेशन रखना पड़ेगा। नहीं रखोगे तो भाई ये भी समझ में नहीं, वो भी समझ में नहीं, वो भी नहीं और वो भी नहीं, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ लघु बीजाणु की कोष्ठ क्या होते हैं, इनको हम लघु बीजाणुधानी कहते हैं। ठीक है, जो टू एन के उसमें होता है। ठीक है, और जो है यहाँ पर जब अर्धसूत्री विभाजन होता है, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन जब यहाँ हुआ, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन होने के बाद क्या होता है, यहाँ पर लघु बीजाणु बनते हैं, लघु बीजाणु बनते हैं।
ठीक है, जो क्या करते हैं, पोषण लेते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, पोषण लेते हैं, पोषण लेते हैं, और पोषण लेने के बाद क्या करेंगे, ये परागकण का निर्माण कर देते हैं, ठीक है। पोषण लेने के बाद ये पराग कण, ठीक है, यानी कि क्या बोलते हैं, पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन्स का क्या करते हैं, निर्माण कर देते हैं। और ये परागकण क्या करते हैं, फिर आगे युग्मक बनाते हैं, यानी कि क्या बना दिया, नर युग्मक बना दिया ना भाई, है ये परागकण क्या करते हैं, नर युग्मक बनाते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे परिपक्व होते हैं, मादा के शरीर पे जाके होते हैं। जो सब ये डिटेल में आप बिल्कुल कहाँ पढ़ोगे, ये पढ़ोगे आप ट्वेल्थ क्लास में जाके। अगर ये बेसिक चीजें यहाँ समझ में आ गई हैं कि भाई इसका अनुप्रस्थ काट अगर मैंने ऐसे किया है, ठीक है, तो हमें ये इस संरचना में मिल गया है जहां पर क्या होते हैं, दो पालियां होती हैं, ऐसे काटे इसको तो एक पाली ये, एक पाली ये, ठीक है। और इन दो पालियों में क्या होते हैं, चार कोष्ठ होते हैं, और ये चार कोष्ठ क्या कहलाते हैं, लघु बीजाणु धानी कहना, कहलाते हैं। अरे धानी, ठीक है, क्या कहलाते हैं, लघु बीजाणु धानी कहलाते हैं, जो टू एन होते हैं, ठीक है। और यहाँ जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो उसके बाद ये लघु बीजाणु बनाते हैं, ठीक है, जो पोषण लेते हैं, पूरा नरिशमेंट लेते हैं, और क्या करते हैं फिर भाई, परागकण का निर्माण करते हैं, जिससे आगे नर युग्मक बनता है, जो मादा के शरीर पर जाके परिपक्व हो जाता है, ठीक है। तो इसकी कहानी इतनी है। चलो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि भाई पुंवंग क्या होता है, पुंकेसरों से मिलके बनता है, जो मैंने आपको सबसे पहली लाइन यही समझाई थी, ठीक। पुंकेसर जो फूल के नर अंग हैं, यानी कि नर भाग हैं, एक तंतु होता है, बताया मैंने, और दूसरा परागकोश होता है, ठीक है। ये इस तरीके से क्या है, ये क्या है, आ, ये, आ, ये क्या है, तंतु है, ये क्या है, परागकोश है, ठीक है। हर एक परागकोश प्राय द्विपालक होता है, ये देखो द्विपालक यानी कि द्विपाली होती है, दो पालियां होती हैं, हर एक पाली में दो कोष्ठक होते हैं। ये देखो एक पाली में दो कोष्ठ हैं, यही बताया मैंने, है ना, और दो पालियों में चार कोष्ठ हैं, ठीक है। परागकोश में क्या होते हैं, परागकण होते हैं, ठीक। बंद पुंकेसर जनन करने में असमर्थ होते हैं और वह स्टेमिनॉइड कहलाते हैं, ठीक है। पुंकेसर फूल के अन्य भागों जैसे दल अथवा आपस में ही जुड़े हो सकते हैं, ठीक है। जब पुंकेसर दल से जुड़े होते हैं तो उन्हें दललग्न यानी कि एपिपेटलस कहते हैं, जैसे कि बैंगन में, ठीक है। तो चलो इसको समझते हैं कि परिदल क्या होता है। सबसे पहली बात, अगर हम परिदल के बोले तो क्या होता है, कहाँ है, कहाँ है परिदल, शायद आगे पेज पे है, ठीक है। तो अगर हम परिदल की बात करते हैं, परिदल, तो परिदल क्या होता है भाई? ये पुंज से जुड़े हुए होते हैं, पुंज से जुड़े होते हैं, ठीक है। कैसे कि आ, क्या बोलते हैं, कैसे बताऊं, ठीक है यहाँ बता देते हैं कि इस तरीके से क्या है, ये ये दल है, ठीक है। अगर यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, पुंकेसर है, क्या है, पुंकेसर, तो ये क्या कहलाएगा, ये क्या है, दल है। ये दल के ऊपर पुंकेसर है तो ये क्या कहलाएगा भाई, परिदल कहलाएगा, ठीक है, परिदल कहलाएगा। लेकिन अगर पुंकेसर जो है, अगर पुंकेसर यहां से निकल रहे हैं, यहां से निकल रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, दल लग्न कहलाएगा, यानी कि दल के साथ लगे हुए हैं, क्या कहलाएगा, दल लग्न कहलाएगा, ठीक है, जो ये रहा, यानी कि एपिपेटलस, ठीक है। हम्म, आगे बढ़े, ठीक है, चलो। यदि परिदल, ये देखो परिदल ये ना पुंज से जुड़े हुए हो तो उसे परिदल लग्न कहते हैं, ठीक है। कि देखो ये क्या है, यहाँ से ये जुड़े हुए हैं, इसको क्या बोला हमने, परिदल बोला, ठीक है, जो पुंज से जुड़े हुए हैं उसे क्या बोला हमने, परिदल लग्न बोला। जैसे कि लिली का फूल, यहाँ पे देखो, जैसे कि लिली का फूल होता है, ठीक है। फूल में पुंकेसर मुक्त अथवा जुड़े हुए हो सकते हैं। फूल में क्या होता है, पुंकेसर मुक्त भी हो सकते हैं और जुड़े हुए भी हो सकते हैं, ठीक है। अगर हम, ठीक है, पुंकेसर एक गुच्छे अथवा बंडल में हो सकते हैं। अब अगर हम एक संघी की बात करते हैं, ठीक है, कि एक संघी आजा, हम्म, देखो अगर हम गुड़हल के फूल की बात करते हैं तो ये क्या है, इस तरीके से क्या होता है भाई, ये इस तरीके से क्या होता है, निकले हुए होते हैं, फिर ऐसे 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 करके छोटे छोटे पुंकेसर यहाँ पे निकले हुए होते हैं गुड़हल के फूल में, सबने देखा होगा, है ना, ये गुड़हल की बात हो रही है, गुड़हल में होता है ऐसा, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा हमारा भाई, ये गुड़हल का एक संघी कहलाएगा, ठीक है, कि बंडल क्या है, एक संघी है ये, ठीक है, कि एक तो निकला हुआ है, उसके ऊपर छोटे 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 कई सारे निकले हुए हैं, ये हुआ एक संघी। फिर हम बोल रहे हैं कि भाई अथवा दो बंडल, ठीक है, दो बंडल यानी कि द्विसंगी, जैसे मटर में। तो अगर हम मटर की बात करते हैं तो मटर में कैसे पाया जाता है, इस तरीके से देखो, ऐसे होता है, फिर ऐसे होता है, ऐसे होता है, और फिर दो संघी यानी कि ऐसे निकला हुआ होता है। ये किसमें पाया जाता है, मटर में पाया जाता है। ये क्या कहलाया आपका, द्विसंगी कहलाया। फिर दो से अधिक बंडल यानी कि बहुसंगी जैसे सिट्रस में हो सकते हैं। तो अगर हम सिट्रस की बात करते हैं तो यानी कि नींबू की बात कर रहे हैं हम, नींबू, ठीक है, हम नींबू की बात कर रहे हैं। तो नींबू में क्या होता है कि भाई इस तरीके से जो लगे हुए होते हैं ये फूल है, ठीक है, तो ये कैसे ऐसे लगे हुए हैं, ऐसे करके, ये ऐसे लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये कहलाएगा आपका, कहाँ गया, बहुसंगी, ठीक है। तो ये नींबू में पाया जाएगा। उसी फूल के तंतु की लंबाई में भिन्नता हो सकती है, जैसे कि सेल्विया तथा सरसों में होती है, ठीक है। वहां पे क्या होता है, तंतु होती है, उसकी लंबाई किसी में बड़ी भी हो सकती है, किसी में छोटी भी हो सकती है, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। हाँ, और इसी के साथ हमने आज की क्लास को सक्सेसफुली खत्म कर लिया है, ठीक है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की क्लास को आपको समझने में बहुत मजा आया होगा। यकीन मानो अच्छे से पढ़ोगे ना तो ये चीजें यहाँ बैठ जाएंगी, बिल्कुल भी ऊपर से नहीं जाएंगी, ठीक है। तो थोड़ा सा चीजों को सीरियस होकर समझो कि भाई अब आप लोग इस साल कहाँ ट्वेल्थ में आ जाओगे, अभी NEET की प्रिपरेशन भी कर रहे हो, साथ में इलेवेंथ की भी कर रहे हो, एज वेल एज आपको ट्वेल्थ में भी आके ये चीज यहाँ पढ़नी है, तो भाई इतना कंफ्यूजन क्यों रखना है, डबल मेहनत क्यों करनी है बाद में, अभी से चीजों को समझो, समझोगे तो अच्छा रहेगा, है ना। चलो फिर बच्चा लोग, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। जब तक मैं आती हूँ तब तक आपको क्या करना है, हमेशा की तरह तब तक आपको इसको रिवीजन करते रहना है ताकि आप भूलो ना, ठीक है। तो चलती हूँ मैं, जल्दी से वापस आती हूँ उसके अगले टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए आप खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और बहुत सारी पढ़ाई कीजिए और हमको ऐसे ही बहुत सारा प्यार दिखाते रहिए, ठीक है। Bye bye.